Drama के स्टार्ट में हम हमारी हीरोइन कैंगलिंग को देखते हैं, जो कि एक बार में ड्रिंक करते हुए याद कर रही होती है कि कैसे आज उसने अपने वेडिंग डे के दिन ही अपने स्टेप सिस्टर और बॉयफ्रेंड को उसी घर में चीट करते हुए देखा है, जिस घर में शादी के बाद वो और उसका बॉयफ्रेंड रहने वाले थे। अपने बॉयफ्रेंड की बेवफाई को याद करके वो एक वेटर के पास जाती है और उससे कहती है कि मेरे लिए कोई हैंडसम मैन ढूंढो जिसके साथ आज रात मैं सो सकूँ। वेटर उसे ये कह ही रहा होता है कि मैम ये फॉर्मल प्लेस है। तभी वहाँ पर इस ड्रामा के हीरो की एंट्री होती है, जिसका नाम मोयू होता है। लिन भी उसे देखती है और वो उसे काफ़ी हैंडसम लगता है। नशे में वो मोयू के पास जाकर कहती है कि तुम्हारी बॉडी बहुत अच्छी है, मैं तुम्हारी बॉडी से बहुत सेटिस्फाइड हूँ, क्या तुम मेरे साथ नाइट स्पेंड करोगे? वो उसे अपना कार्ड देकर रूम बुक करने के लिए कहती है। मोयू कहता है कि अगर तुम चाहती हो तो मैं तुम्हारे साथ जरूर नाइट स्पेंड करूंगा, लेकिन लीगल तरीके से। उसके बाद मोयू उसे उठा लेता है और अपने बॉडीगार्ड लिंजन को कार निकालने के लिए कहता है सिविल अफेयर ब्यूरो जाने के लिए। नेक्स्ट सीन में मोयू लिन के साथ अपनी कार में बैठा था। लिन उसकी बॉडी को टच करके उसे सेड्यूस करने लगती है। वो कहता है कि तुम्हें पता है ना कि तुम क्या कर रही हो। लिन कहती है कि हाँ पता है, लेकिन तुम कुछ रिएक्ट क्यों नहीं कर रहे हो। उसके ये कहते ही मोयू उसे किस करने लगता है और लिनसिंग को पैरों से इशारा करके होटल जाने के लिए कहता है और होटल रूम में दोनों साथ नाइट स्पेंड करते हैं। मॉर्निंग में उठकर अपने साइड में एक लड़की को देखकर लिन तो हैरान हो जाती है और मोयू से पूछती कि तुम कौन हो। वो कहते हैं कल रात जब तुमने अपने गोल्ड कार्ड का यूज़ करके मेरे साथ सोने के लिए कहा था तब तो तुमने नहीं पूछा कि मैं कौन हूँ। वो कहती कि हाँ मुझे याद है, कल रात तुम्हारी टेक्निक काफ़ी अच्छी थी, अब तुम यहाँ से जाओ। वो कहता है कि क्या मेरी वाइफ मुझसे भागने की कोशिश कर रही है। लिन तो वाइफ सुनकर हैरान हो जाती है। मोयू उसे मैरिज सर्टिफिकेट दिखाता है। उसे देखकर लिन कहती है कि आखिर मैं एक स्ट्रेंजर से कैसे शादी कर सकती हूँ। सर्टिफिकेट पर मोयू का नाम देखकर वो उससे पूछती है कि क्या तुम सेंसी ग्रुप के मोयू हो। तो वो कहता है कि क्या पूरी सिटी में कोई और मोयू नहीं हो सकता है। लिन कहने लगती है कि देखो हम दोनों ही एडल्ट हैं तो हमारे लिए वन नाइट स्टैंड बिल्कुल नॉर्मल है और जो हुआ उसे हम ठीक कर सकते हैं। वो पूछता है कि कैसे करोगी तुम सब कुछ ठीक, तो वो डिवोर्स लेने के लिए कहती है। डिवोर्स का नाम सुनते ही मोयू उसे गुस्से से देखने लगता है और कहते हैं कि मैं तुम्हें सब कुछ दे सकता हूँ लेकिन डिवोर्स नहीं, कभी मुझसे डिवोर्स की बात मत करना। लिन ठीक है बोलकर अपने कपड़े लेकर वहाँ से भाग जाती है और मोई मुस्कुराने लगता है। जब वो होटल से बाहर निकलती है तो मोई के बॉडीगार्ड उसे सिस्टर इन लॉ कहकर उसके सामने झुकते हैं। उनसे बचकर जब वो आगे जाती है तो उसे अपना फियांसे चैन मिलता है। वो उससे कहता है कि मैं तुम्हारे लिए बहुत परेशान था, पूरी रात तुम्हें ढूंढता रहा। वो कहती है कि मेरी सिस्टर के साथ मुझे चीट करने के बाद तुम पूरी रात मेरी चिंता कर रहे थे। जो हुआ उस सब के लिए चैन उससे माफ़ी मांगने लगता है। लिन कहती है कि क्या तुम्हारी माफ़ी सब कुछ ठीक कर सकती है। वो ये सब कुछ बोल ही रही होती है तभी वहाँ पर उसके स्टेप सिस्टर किंग आकर ड्रामा करने लगती हैं कि सिस्टर इस सब में चैन की कोई गलती नहीं है, मैंने ही उन्हें सीड्यूस किया था। और वो खुद को गिराकर लिन से कहने लगती कि मुझे पता है कि तुम कभी नहीं चाहती थी कि मेरा जन्म हो, ठीक है आज मैं तुम्हारी खुशी के लिए खुद को ख़त्म कर दूंगी। चैन किंग को पकड़ता है। लिन अपनी स्टेप सिस्टर के ड्रामा से तंग आकर वहाँ से जाने लगती है। तभी लिनजिंग आकर उससे कहता है कि सिस्टर इन लॉ मास्टर ने आपको स्विमिंग पूल पर बुलाया है। जब वो वहाँ पहुँचती है तो मोई उसका पैर पकड़कर उसे पूल में खींच लेता है। लिंग उसकी इस हरकत के लिए उसे एक जोरदार थप्पड़ लगाती है। उसका थप्पड़ खाकर मोई हंसने लगता है और कहता है कि मुझे नाराज मत करो, तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा। ये कहकर वो उसे किस करने लगता है। तभी वहाँ पर लिंजिंग आकर कहता है कि मास्टर मिस मोमो आई है। जब वो पूल से बाहर निकलता है तो लिंजिंग उससे कहता है कि मास्टर कॉन्ग्रेचुलेशन, जो आप इतने सालों से चाहते थे वो आपको मिल ही गया। अब ये तो हमें आगे ही पता चलेगा कि मोयू क्या चाहता था। नेक्स्ट सीन में मोयू की फियांसे आकर उससे कहती है कि मोयू तुम्हारे डैड हमारी वेडिंग डेट जानना चाहते हैं।
वो कहते हैं कि वेडिंग और तुमसे, मैं कभी भी तुमसे शादी नहीं करने वाला। मोमो कहती है कि तुम्हारे डैड बूढ़े हो गए हैं, मुझे लगता है कि तुम्हें उन्हें एक ग्रैंड चाइल्ड दे देना चाहिए। जिस पर वो कहते हैं कि अगर तुम्हें बच्चे पैदा करने की इतनी ही जल्दी है तो एक काम करो, खुद उनसे शादी करके ग्रैंड चाइल्ड की जगह उन्हें एक सन दे दो। वो कहती है कि मोई ये तुम क्या बोल रहे हो। इतने में ही वहाँ पर लिंजन आकर मोई को इन्फॉर्म करता है कि सिस्टर इन लॉ भाग गई है। ये सुनते ही मोई वहाँ से चला जाता है। सिस्टर इन लॉ सुनकर मोमो को काफ़ी गुस्सा आता है और वो खुद से कहती है कि कौन है वो लड़की जिसने मुझसे मेरे मैन को चुराने की कोशिश की है, लगता है अब वो जीना नहीं चाहती। नेक्स्ट सीन में लिन अपने घर पहुंचकर देखती है उसकी स्टेप सिस्टर किंग उसी की वेडिंग ड्रेस ट्राई कर रही होती है। लिन की स्टेप मदर अपनी बेटी से कह रही होती कि तुम्हारा फिगर काफ़ी अच्छा है, तुम इस वेडिंग ड्रेस में लिन से कई गुना ज़्यादा अच्छी लग रही हो। लिन उसके पास आकर उनसे अपना वेडिंग ड्रेस छीन कर कहती है कि अपने गंदे हाथों से इस ड्रेस को टच मत करो। किंग तो फिर से ड्रामा स्टार्ट कर देती है, कहती है कि सॉरी सिस्टर, मेरी ही गलती है, प्लीज़ मुझ पर गुस्सा मत करो, मुझे बस ये ड्रेस अच्छी लगी इसलिए मैं ट्राई कर रही थी। लिन कहती है कि तुम चीज़ों को ट्राई करने में बहुत अच्छी हो, आज मेरी ड्रेस ट्राई कर रही हो, कल मेरे फ्यूचर हस्बैंड को ट्राई कर रही थी। उसके बेड पर जाकर, जो सुनकर लिन की स्टेप मदर उससे कहती है कि मेरी बेटी को ब्लेम क्यों कर रही हो जब तुम खुद मैंस को कंट्रोल नहीं कर सकती, तो ये भी तो हो सकता है कि तुम्हारे बॉयफ्रेंड ने ही मेरी बेटी को सिड्यूस किया हो। लिन कहती है कि सही कहा, मैं मैन को कंट्रोल नहीं कर सकती, लेकिन आप दोनों माँ बेटी उन्हें अच्छे से कंट्रोल कर सकती हैं, तभी तो मेरी मदर के होते हुए भी मेरे डैड को कंट्रोल करके आप उनकी मिस्ट्रेस बन गई और अपनी बेटी को भी मिस्ट्रेस बनना सिखा रही हो। उसकी स्टेप मॉम कहती है कि लिन तुम बहुत ज़्यादा बोलती हो, तुम्हें पता है तुम्हारे डैडी तुम्हारी जगह किंग के साथ ही चैन से करवाना चाहते हैं। तो लिन कहती है कि आप इस वेडिंग ड्रेस और चैन दोनों को ही ले सकती हो क्योंकि दोनों ही अब मेरे लिए कचरा है। तभी वहाँ पर उसके डैड चैन के साथ आकर उससे कहने लगते हैं कि भूलो मत कि ये वुमन तुम्हारी माँ है, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई अपनी माँ से ऐसे बात करने की। लिन कहती कि मेरी एक ही माँ थी जो सालों पहले मर चुकी है, जो सुनकर डैड लिन को मारने लगते हैं, लेकिन चैन उन्हें रोक लेता है। तो देखकर किंग फिर से अपना ड्रामा शुरू कर देती है कि सिस्टर के सब में कोई भी गलती नहीं है, मेरी गलती आप मुझे मारी है, सिस्टर मुझसे बहुत नाराज़ है क्योंकि चैन उन्हें पसंद नहीं करता। डैड लिन से पूछते हैं कि तुम इसे इतना बुली क्यों कर रही हो। लिन कहती है कि क्या कहा आपने, मैं इसे बुली कर रही हूँ, बचपन से ही गलतियाँ ये करती आई है और पानी साहब मुझे करते थे, बचपन में ये मुझसे मेरे खिलौने छीनती थी, आज इसने मेरा फियांसे मुझसे छीन लिया और अब ये वेडिंग ड्रेस छीनने जा रही है। ये बोलकर वो अपने वेडिंग ड्रेस पर रिंग गिराकर उसे ख़राब करने लगती हैं। उसके बाद वो आगे कहती है कि जिन पैसों से आप अपनी मिस्ट्रेस की विशेष पूरी कर रहे हो ना, वो पैसे मेरी माँ के हैं। जो सुनते ही डैड उसे थप्पड़ लगा देते हैं। थप्पड़ लिन को लगता है और पेट दर्द किंग को होने लगता है। उसकी माँ भी इस नाटक में उसका साथ देते हुए डैड को कहती है कि लिन ने इसे पोस्ट किया है, इसके पेट में चैन का बच्चा है। इस लड़की ने उस बच्चे के बारे में भी नहीं सोचा। जो सुनकर लिन तो चैन से पूछने लगती है कि क्या सच में ये तुम्हारे बच्चे की माँ बनने वाली है। वो कोई जवाब ही नहीं देता। डेड गार्ड से कहने लगते हैं कि लिन को रूम में लॉक कर दो, लेकिन वो वहाँ से भाग जाती है और दीवार से कूदते समय वो गिरने ही वाली होती है। तभी मोयू आकर उसे पकड़ लेता है और कहता है कि बहुत अच्छी तरीके से तुमने मेरा वेलकम किया है। पर लिंजन आकर मोई को बताता है कि सिस्टर इन लॉ के फादर उन्हें ढूंढते हुए यहीं आ रहे हैं। अपने फादर से बचने के लिए लिन मोयू के साथ उसकी कार में बैठ जाती है और उसकी गोद में अपना सर रख लेती है। तभी वहाँ पर डैड और चैन आ जाते हैं। चैन को देखकर वो जेलेसी वाला लुक देता है।
डैड मोई को देखकर उससे पूछते हैं कि आप इतनी दूर यहाँ पर क्यों आए हैं। मोई को तो कुछ समझ नहीं आता, तो वो कह देता है कि आपकी बेटी किंग के डिज़ाइंस मैंने देखे, वो बहुत अच्छे हैं, मैं उसे सेंसी ग्रुप का डिज़ाइनर बनाना चाहता हूँ। ये बोलकर वो वहाँ से चला जाता है और वो लिन को अपने साथ अपने घर ले जाता है। लिन उसे डिवोर्स लेने के लिए कहती है। डिवोर्स का नाम सुनते तो वो भड़क जाता है और उसे कहता है कि क्या तुम उस चैन के साथ सोने के लिए मुझसे डिवोर्स लेना चाहती हो। ये बोलकर उसके साथ ज़बरदस्ती करने की कोशिश करता है। लिन उसे मना करती है, लेकिन वो कहता है कि मेरी वाइफ हो तो वाइफ की ड्यूटी फुलफिल करो। जो सुनकर वो रोने लगती है। उसे रोता देख मोई उसे छोड़ देता है और फिर उसे अपना ब्लैक और गोल्ड कार्ड देता है। लिन पूछती है कि ये क्या है, तो वो कहता है कि इस कार्ड का यूज़ करके तुम जो चाहो वो कर सकती हो। तो कार्ड के लिए वो उसे थैंक यू कहती है। नेक्स्ट डे लिन सिटी के सबसे बड़े क्लब में जब उस कार्ड को लेकर जाती है तो उसे वहाँ पर किंग फैमिली और यू फैमिली दिखते हैं, जो कि चैन और किंग की वेडिंग के लिए उस क्लब को बुक करने आए थे। लेकिन क्लब मैनेजर उन्हें मना कर देती हैं क्योंकि वो क्लब मिनिमम 300 चेयर के साथ बुक हो सकता था, लेकिन स्टेप मॉम के कार्ड में बस 50 चेयर के पैसे थे। वो लोग 50 चेयर के पैसे और अरेंज कर लेते हैं, लेकिन मैनेजर फिर भी मना कर देती हैं कि सॉरी 50 चेयर और ऐड करने से भी तो 100 चेयर ही हो रहे हैं, लेकिन हमारे क्लब में तो मिनिमम 300 चेयर के साथ ही बुकिंग होती है। स्टेप मॉम मैनेजर को भला बुरा कहने लगती है। तभी वहाँ पर लिन आकर मैनेजर से कहती है कि बाकी 200 चेयर के पैसे आप मेरे कार्ड से ले लेना। लिन की बात सुनकर स्टेप मॉम उसका मजाक उड़ाने लगती है कि कहीं एंगेजमेंट टूटने के बाद तुम सदमे से पागल तो नहीं हो गई हो। लिन अपना ब्लैक कार्ड निकालकर मैनेजर को देती है बचे हुए 200 चेयर बुक करने के लिए। उसके कार्ड को देखकर चेन के डैड कहते हैं कि ये स्पेशल वीआईपी कार्ड तुम्हारे पास कैसे आया, पूरी दुनिया में सिर्फ 10 फैमिलीज़ के पास ही ये कार्ड है, उसमें से भी ये ब्लैक कार्ड जो तुम्हारे हाथ में है वो तो सिर्फ 2 फैमिली के पास है। उस कार्ड की इतनी तारीफ सुन स्टेप मॉम कहने लगती है कि इस कार्ड को लेने के लिए जरूरी ये लड़की किसी अमीर लड़के के बेड पर गई होगी। लिन कहती है कि मैं ये कार्ड कैसे लाई, इससे आपको फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। मैनेजर क्या मेरे कार्ड से आप क्लब की बुकिंग कर सकती हैं? मैनेजर कहती है कि हमें बहुत खुशी हो रही है मैम, आप हमें सर्व करने का मौका दे रही हैं। किंग लिन के पास आकर कहती है कि सिस्टर मैं जानती हूँ कि तुम मुझसे बहुत प्यार करती हो, तभी तो मेरी वेडिंग के लिए ये क्लब बुक कर रही हो। अपनी सिस्टर की बकवास सुनकर लिन कहती है कि तुम्हें सच में लगता है कि मैं तुम्हारी वेडिंग के लिए ये क्लब बुक कर रही हूँ, इस क्लब को मैं इसलिए बुक कर रही हूँ ताकि तुम इसमें अपनी शादी ना कर पाओ। जो सुनकर डैड उसे मारने लगते हैं तो वो वहाँ से साइड हट जाती है और डैड से कहती है कि आप मेरे डैड नहीं हैं, आप सिर्फ इस किंग के डैड हैं, तो मुझे मारने का भी हक आपके पास नहीं है। अपने डैड से कहती कि कोई बात नहीं, हम किसी और दिन इस क्लब को बुक करके वेडिंग कर लेंगे। लिन कहती है कि तुम जिस दिन भी वेडिंग करने का सोचोगी ना, मैं इस पूरे क्लब को उस दिन बुक कर लूँगी। नेक्स्ट दिन क्लब के वॉशरूम का दिखाया जाता है जहाँ पर लिन रो रही होती है। वहाँ पर उसकी स्टेप सिस्टर किंग आकर कहती है कि तुम्हें पता है बाहर जो तुमने हंगामा किया है उसके कारण डैड और चैन अब तुम्हारे बारे में क्या सोचते हैं। वो कहती है कि मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता वो लोग मेरे बारे में क्या सोचते हैं। किंग कहती है कि तुम खुद को ज़्यादा प्योर दिखाने की कोशिश मत करो, अगर मैं तुम्हारे फियांसे के बेड पर गई तो तुम भी तो उस कार्ड के लिए किसी रिच मैन के बेड पर गई होगी। लिन कहती है कि क्योंकि तुम अनप्योर हो इसका मतलब ये नहीं है कि पूरी दुनिया अनप्योर होगी। ये कहकर वो वहाँ से जाने लगती है, लेकिन किंग उसे रोककर कहती है कि तुमने मेरी वेडिंग खराब कर दी, अब तुम मुझसे क्या चाहती हो। लिन कहती है कि मिस्ट्रेस को वेडिंग की ज़रूरत नहीं पड़ती, अगर तुम्हारी वेडिंग खराब हो गई तो मैं तो अपनी माँ की तरह यूजिन की मिस्ट्रेस बन जाना। माँ की बात आते ही किंग कहती है कि तुम जानती हो जब तुम्हारी माँ ने सुसाइड करने के लिए अपनी रिस्ट काट ली थी तब मैं वहीं पर थी और उनके हाथों से खून निकलता हुआ दिख रही थी। अगर मैं चाहती तो उनको हॉस्पिटल में भेजकर बचा सकती थी, लेकिन मैंने ऐसा नहीं किया और जानबूझकर उन्हें मरने दिया। जो सुनकर लिन रोने लगती है और किंग से कहती है कि तुम बहुत घटिया हो, मेरी माँ को मरते हुए देखती रही। जिसके बाद लिन को बदनाम करने के लिए किंग जानबूझकर पीछे की तरफ गिरकर रोने लगती है। उसकी आवाज़ सुन सब लोग उसके पास आते हैं। वो चैन से कहती है कि इसने मुझे धक्का दिया है, ये नहीं चाहती कि मैं तुम्हारे बच्चे को जन्म दूँ। लिन कहती कि ये झूठ बोल रही है, मैंने ऐसा कुछ नहीं किया है, ये खुद ही गिरकर रोने लगी है। वो ये बोल रही होती है तभी स्टेप मॉम उसे थप्पड़ मारकर उस पर चिल्लाने लगती है कि तुम कभी नहीं चाहती थी कि मेरी बेटी यू फैमिली के वारिस को जन्म दे, इसलिए तुमने इसके बच्चे को मारने के लिए इसे धक्का दे दिया। अगर इसके बच्चे को कुछ भी हुआ तो मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी। लिन चैन से कहती है कि तुम मुझ पर भरोसा करो, मैंने कुछ नहीं किया, ये मुझे फ्रेम कर रही है। चैन कहता है कि आखिर ये अपने बच्चे को मारने की कोशिश क्यों करेगी, तुम अपनी गलती छुपाने के लिए इस पर इल्ज़ाम लगा रही हो। लिन कहती कि मैं इस पर इल्ज़ाम नहीं लगा रही हूँ, तुम्हें पता है अभी इसने मुझे बताया कि जब मेरी माँ की डेथ हो रही थी तब ये वहीं पर खड़ी थी, ये चाहती तो उन्हें बचा सकती थी लेकिन इसने नहीं बचाया। जो सुनकर चैन कहता है कि अच्छा तो इसी का बदला लेने के लिए तुमने इसके बच्चे को मारने की कोशिश की। ये बोलकर वो किंग को वहाँ से लेकर चला जाता है। किंग के जाने के बाद लिन की स्टेप मॉम उसे गले से पकड़कर कहने लगती है कि अपनी बेटी का बदला मैं तुमसे लेकर रहूंगी, चाहे इसके लिए मुझे अपनी लाइफ रिस्क में क्यों ना डालनी पड़े। सालों पहले जो तुम्हारी माँ के साथ हुआ था वही अब तुम्हारे साथ होगा। वो ये बोल ही रही होती है तभी वहाँ पर मोयू आकर उन्हें रोक देता है। मोयू को देख वहाँ सभी हैरान हो जाते हैं। स्टेप मॉम लिन को नीचे गिरा देती है। मोयू पूछता है कि यहाँ पर क्या हो रहा है। डैड कहते हैं कि इस लड़की ने बहुत बड़ी गलती की है, बस हम इसे इसका लेसन सिखा रहे हैं। तभी स्टेप मॉम लिन को मारने लगती है। मोयू के इशारा करने पर उसके बॉडीगार्ड स्टेप मॉम को पकड़ते हैं। स्टेप मॉम कहती है कि हमारा फैमिली मैटर है, तुम इसमें इंटरफेयर मत करो। मोयू कहता है कि सिटी में ऐसा कोई भी मैटर नहीं है जिसमें मैं इंटरफेयर नहीं कर सकता, और कहता है कि मैंने पुलिस को बुला लिया है, वो आकर इस लड़की को ले जाएंगे। जो सुनकर चैन के डैड बहुत खुश हो जाते हैं। लेकिन लिन उसको डिसअपॉइंटमेंट से देखने लगती है और कहती कि मैं निर्दोष हूँ, तो तुमने पुलिस को क्यों बुलाया। मोयू कहता है कि तुम निर्दोष हो या नहीं ये सब पुलिस को बताना। ये बोलकर वहाँ से चला जाता है और बेचारी लिन रोने लगती है। नेक्स्ट सीन में लिन जिन मोयू के पास आकर कहता है कि किंग का मिसकैरेज हो गया है। अब यूजिंग जो कि यूचेन के डैड होते हैं, वो आपको पता ही है कैसे हैं, इस न्यूज़ को सुनने के बाद ज़रूर वो सिस्टर इन लॉ को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेंगे। नेक्स्ट सीन हमें हॉस्पिटल का दिखाया जाता है जहां पर चैन किंग से कहता है कि तुम्हारा मिसकैरेज हो गया है, हमारा बच्चा अब नहीं रहा। जो सुनकर किंग लिंग को भला बुरा कहने लगती है कि वो शुरू से ही हमारे बच्चे को मारना चाहती थी, अब वो अपने प्लान में सक्सेसफुल हो गई। चैन उससे कहते कि चिंता मत करो, पुलिस उसे ले गई है। किंग उससे पूछती है कि क्या अभी भी तुम मुझसे शादी करोगे। ये सुनते ही वो अनकंफर्टेबल हो जाता है और बात को पलट कर उसे कहता है कि अगर तुम्हें कुछ चाहिए तो तुम मुझे बोल देना, मैं ले आऊँगा। इतने में ही वहाँ पर किंग की मॉम आ जाती है तो चैन वहाँ से चला जाता है। उसकी मॉम उससे कहती है कि तुमने अपना मिसकैरेज क्यों करवाया, अब यू फैमिली में तुम्हारी एंट्री कैसे होगी।
किंग कहती है कि ये बच्चा चैन का नहीं है, अगर उसे पता चल जाता तो। और वैसे भी लिन कभी भी मेरी और चैन की शादी नहीं होने देती, इसलिए मुझे इस बच्चे को हटा देना ही सही लगा। वो कहती है कि लिन को लगता है कि उसने ब्लैक कार्ड लेकर कोई बड़ी चीज़ अचीव कर ली, लेकिन उसे नहीं पता कि रियल ट्रेजर तो मोयू है। मॉम कहती है कि क्या आप तो मोयू को पाना चाहती हो, लेकिन मैंने सुना है कि वो वुमेन्स को पसंद नहीं करता। किंग कहती है कि पसंद तो लिन के अलावा चैन भी किसी को नहीं करता था, लेकिन लास्ट में मैंने उसे जीत ही लिया, मोई को भी मैं जीत लूँगी। दोनों माँ बेटी बातें कर ही रही होती है कि तभी वहाँ पर मोयू आता है। वो अंदर आकर बैठता है। मोयू से कहने लगती है कि मैं एक ऑर्डिनरी लड़की हूँ, आप पर्सनली मुझसे मिलने आए, मुझे बहुत खुशी हुई। उससे कहता है कि अपना केस वापस लो। किंग तो हैरान होकर पूछती है कि तो आप यहाँ पर इसलिए आए हैं ताकि मैं अपना केस वापस ले लूँ। लिंजिंग कहता है कि कुछ महीने पहले तुमने हमारे क्लब के वर्कर्स पर चोरी का इल्ज़ाम लगाया था, लेकिन तुम ये भूल गई थी कि वहाँ सीसीटीवी कैमरा लगा हुआ है, अगर उसका फुटेज हमने पुलिस को दे दिया तो तुम नहीं बचोगी, इसलिए हम जो बोल रहे हैं वो चुपचाप करो, अपनी कंप्लेंट वापस ले लो। किंग मोयू से पूछती है कि लेकिन आप क्यों चाहते कि मैं अपनी कंप्लेंट वापस ले लूँ। मोयू कहता है कि तुम सेंसी ग्रुप में काम करने वाली हो और सेंसी ग्रुप का कोई भी वर्कर किसी भी लीगल मैटर में नहीं पड़ता है। किंग कहती कि मैं समझ गई आप क्या कहना चाहते हैं, मैं कंप्लेंट वापस ले लूँगी। जो सुनकर मोयू वहाँ से चला जाता है। किंग खुद से कहती है कि मैं कंप्लेंट तो वापस ले लूँगी, लेकिन पता नहीं अब तक यूजिंग ने उसका क्या हाल किया होगा। नेक्स्ट सीन में हम लिन को देखते हैं जिसे किसी अजीब सी जगह पर रखा होता है और उसके हाथ पैर बंधे हुए थे। वो खुद से कहती है कि मैं तो पुलिस स्टेशन जाने वाली थी, फिर यहाँ पर क्या कर रही हूँ। में ही वहाँ पर चैन के डैड जेंग आ जाते हैं और कहते कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे ग्रैंड चाइल्ड का मर्डर करने की, तुम एक मर्डर हो। ये बोल के वो लिन को एक कंफर्मेशन साइन करने के लिए देते हैं जिसमें लिखा था कि उसी ने उनके ग्रैंड चाइल्ड को मारा है। लिन कहती कि मैंने किसी को नहीं मारा तो मैं इस पर साइन क्यों करूं। जो सुनकर यूजिंग उसे पैरों से मारने लगते और अपने गार्ड को कहते कि जब तक ये लड़की इस पर साइन ना करे तब तक इसे टॉर्चर करते रहो। वो गार्ड लिन को मारने ही वाला होता है कि तभी दूसरा गार्ड आकर बताता है कि किंग ने अपनी कंप्लेन वापस ले ली है, आप आप इसके साथ कुछ नहीं कर सकते। यूजिंग लिन को कहते हैं कि इस बार तुम लकी थी इसलिए बच गई, लेकिन अगली बार मेरे हाथों से नहीं बच पाओगी। ये बोलकर यूजिंग वहाँ से चला जाता है। उसके जाने के बाद वहाँ पर मोयू आता है। लिन उससे पूछती कि तुम यहाँ क्यों आए हो। वो कहता है कि तुम्हें यहाँ से ले जाने आया हूँ, वो लोग तुम्हें इतना बुली कर रहे हैं, क्या तुम उनसे रिवेंज नहीं लेना चाहती? मैं रिवेंज लेने में तुम्हारी हेल्प कर सकता हूँ। लिन कहती है कि मेरी हेल्प के बदले तुम्हें क्या चाहिए। वो कहता है कि बस तुम मेरी वाइफ बनकर रहो और मेरे सामने डिवोर्स की बात मत करना। वो कहती है कि बहुत सारी लड़कियां तुम्हारी वाइफ बनने के लिए रेडी है, तो तुम मुझे ही क्यों चुन रहे हो। वो, वो कहता है कि मैं तुम्हें क्यों चुन रहा हूँ ये तुम्हें जानने की जरूरत नहीं है, बस जितना कहा उतना ही करो। इस पर लिन उससे कहती है कि दो साल बाद हम डिवोर्स ले लेंगे और अपने मन में सोचती है कि दो साल मेरे लिए काफ़ी है उन लोगों से रिवेंज लेने के लिए। तभी मोयू उसे अपना हाथ देता है, वो उसका हाथ पकड़ती है लेकिन स्लिप हो जाती है। नेक्स्ट सीन में दोनों मोयू के घर पर होते हैं। लिन उससे पूछती है कि आखिर तुमने किंग को केस वापस लेने के लिए कैसे मजबूर किया। वो उसका हाथ पकड़कर अपनी गोद में खींच लेता है और कहता है कि मेरी वजह से तुम बाहर आई हो, तुम्हें मुझे पे करना चाहिए। वो कहती है कि मैं खुद को सेल नहीं करूंगी। वो कहता है कि हम लीगल कपल हैं। लिन कहती है कि लेकिन मैं ये कैसे बोल सकती हूँ कि वहाँ पुलिस तुमने ही बुलाई थी। वो कहता है कि पुलिस बुलाई थी तुम्हें बचाने के लिए, अगर मैं ऐसा नहीं करता तो वो लोग तुम्हें नहीं छोड़ते हैं। तभी लिन के पास उसके डैड की कॉल आती है जो उसे चिल्ला चिल्ला कर कहने लगते हैं कि अपनी स्टेप मॉम को तुमने ही गुंडों से पिटवाया है ना, वो हॉस्पिटल में एडमिट है, अगर उसे कुछ भी हुआ तो मैं तुम्हारी खाल नोच लूंगा। जो सुन वो कॉल कट करके मोई से पूछती है कि क्या ये सब तुमने करवाया।
और खुश होकर उसे वेल डन कहकर वहाँ से जाने लगती है। मोयू उसे रोककर पूछता है कि तुम कहाँ जा रही हो, तो वो कहती है कि अपनी स्टेप मदर की कंडीशन देखकर उनके मजे लेने। मोयू उसकी सेफ्टी के लिए उसे लिंजिन के साथ जाने के लिए कहता है। हॉस्पिटल में लिन को देखकर डैड उस पर गुस्सा करने लगते हैं और उससे कहते हैं कि तुम्हारी माँ ने बचपन से तुम्हें इतना प्यार दिया और तुमने उन्हें ऐसे रिपे किया है। तभी किंग भी नाटक शुरू कर देती है कि डैड आप गुस्सा मत करिए, आपकी तबीयत खराब हो जाएगी, सिस्टर तो ऐसी ही है, पहले इन्होंने मेरा मिसकैरेज करवाया फिर गुंडों से मॉम को पिटवाया। डैड किंग से कहने लगते कि तुमने अपनी कंप्लेंट वापस क्यों ले ली, अच्छा होता ये जेल चली जाती। लिन कहने लगती कि मुझे जेल में डाल दे, किसी की भी इतनी हिम्मत नहीं है। जो सुनकर डैड उसे मारने लगते हैं, लेकिन लिंजिन उन्हें रोक कर कहता है कि अपने हाथों पर कंट्रोल रखिए, ये कोई नॉर्मल पर्सन नहीं है जिसे आप मार सकते हैं। तो डैड लिन को हॉस्पिटल से जाने के लिए कहते हैं, लेकिन वो जाने से मना कर देती है और कहती है कि ये मेरी भी फैमिली है, मैं यहाँ से क्यों जाऊँ। डैड कहता है कि हम लोग तुम्हारी फैमिली नहीं है, आज से मैं तुमसे अपने सभी रिश्ते तोड़ता हूँ, तुम अब हमारे लिए कुछ भी नहीं हो। जो सुनकर लिन का हार्ट ब्रोकन हो जाता है और वो अपने डैड से कहती है कि ठीक है, आज से मैं भी आपसे अपने सारे रिश्ते तोड़ती हूँ और वहाँ से चली जाती है। जब लिन हॉस्पिटल से निकल रही होती है तभी किंग उसके पास आकर कहती है कि सिस्टर मुझे अकेले में आपसे कुछ बात करनी है। जो सुनकर लिंजिंग वहाँ से चला जाता है। किंग कहती है कि कॉन्ग्रेचुलेशन सिस्टर, आप जेल से बाहर आ गई, मुझे तो लगा पूरी ज़िंदगी अब आप जेल में ही रहोगी। लिन कहती है कि सही कहा, मैं तो जेल से बच गई लेकिन तुम्हारा बच्चा नहीं बच पाया, और मैंने सुना है कि मिसकैरेज की न्यूज़ सुनते ही चैन ने तुमसे शादी करने के लिए मना कर दिया। किंग कहती है कि उससे शादी करना भी कौन चाहता था, मैं तो बस उसको तुमसे छीनना चाहती थी जिसमें मैं कामयाब हो गई। जो सुनकर लिन उसे अपना फ़ोन दिखाते हुए कहती है कि लगता है गलती से मैंने अपने फ़ोन में रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर दी थी। जो देखकर किंग उसका फ़ोन छीनने लगती है, लेकिन लिन उसे फ़ोन नहीं देती। तो किंग फ्रस्ट्रेट होकर कहती है कि तुम जानती हो मोयू ने पर्सनली आकर मुझे सेंसी ग्रुप में काम करने के लिए इन्वाइट किया है क्योंकि वो मुझ में इंटरेस्टेड है। देखना बहुत जल्द मैं मिसेस मो बनूंगी और तुम्हारा वो हाल करूंगी जो तुम सोच भी नहीं सकते। लिन कहती है कि मैं तुम्हारा मिसेस मो बनने का इंतज़ार करूंगी, लेकिन मुझे डर है कि कहीं यह इंतज़ार मुझे अगले जन्म तक ना करना पड़े। नेक्स्ट दिन में लिन मोई के पास आकर उससे पूछती है कि कंप्लेंट वापस लेने के लिए क्या तुमने किंग को सेंसी ग्रुप में काम दिया, तुम ऐसा नहीं कर सकते। मोयू कहता है कि मैं सेंसी ग्रुप का सीईओ हूँ, जिसको चाहूँ उसे काम दे सकता हूँ। तो वो कहती है कि ठीक है तो फिर मुझे भी काम दो। उसके बाद सुनकर मोयू कहता है कि सेंसी में काम लेना इतना मुश्किल नहीं है, बस तुम्हें मुझे इम्प्रेस करना होगा। जो सुनकर वो खुश होकर उसे पूछती है कि तो बताओ मैं तुम्हें कैसे इम्प्रेस कर सकती हूँ। वो कहता है कि मैं क्यों बताऊँ, तुम खुद सोचो। नेक्स्ट सीन में मोयू हॉल में बैठकर काम कर रहा था, तभी वहाँ पर लिन आती है और जैकेट खोलकर उसे इम्प्रेस करने की कोशिश करती है। मोयू उसे इस तरह देखकर शौक हो जाता है और आगे की तरफ इशारा करता है। जब वो आगे देखती है तो मोयू के कुछ बिजनेस पार्टनर वहाँ पे बैठे हुए थे, वो भी उसकी इस हरकत को देख रहे होते हैं। अपने सामने इतने सारे लोगों को देखकर वो एम्बेरस होकर वहाँ से भाग जाती है। जिसके बाद मोयू रूम में जाता है। लिन एम्बेरसमेंट के कारण खुद को कवर करके बैठी हुई थी। मोयू को देखकर वो पूछती है कि तुम इतनी जल्दी यहाँ कैसे आ गए। वो कहता है कि अब मेरे अलावा इस रूम में और कोई नहीं है, तो दिखा जो तुम मुझे दिखाना चाहती थी। तो लिन वहाँ से भागने लगती है तो वो उसे पकड़ लेता है और कहता है कि तुमने सच में मुझे इम्प्रेस कर दिया और उसके साथ टाइम स्पेंड करता है। लिन जब सुबह उठती है तो चैन का उसे कॉल आता है।
जो कहता है कि तुम्हारे डैड ने मुझसे कहा कि तुमने उनसे अपने सारे रिश्ते तोड़ लिए हैं, तुम अभी कहाँ हो, मुझे अपना एड्रेस बताओ। लिन कहती है कि मैं अभी कहाँ हूँ ये तुम्हें क्यों बताऊँ। वो कहता है कि मैंने जो किया उसके लिए प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो, मैंने वो सब इसलिए किया था क्योंकि तुम कभी मुझे टच नहीं करने देती थी। लिन कहती है कि ये कहकर तुम अपनी चीटिंग को सही प्रूव करने की कोशिश मत करो, तुमने मेरी सिस्टर के साथ अपनी वेडिंग के दिन ही मुझे चीट किया है, इसके लिए मैं तुम्हें कभी माफ़ नहीं करूँगी। ये कहकर वो कॉल कट कर देती है। नेक्स्ट सीन में लिन मोई पर गुस्सा कर रही होती है क्योंकि उसने उसे इंटर्न की पोस्ट पर हायर किया था। वो कहता है कि मैंने तुमसे वादा किया था अपनी कंपनी में हायर करूँगा, लेकिन किस पोस्ट पर यह नहीं कहा था। तो लिन उसे धोखेबाज कहने लगती है तो वो उसे अपॉइंटमेंट लेटर वापस ले लेता है। ये देखकर वो कहती है कि कोई बात नहीं, इंटर्न भी एक अच्छी पोस्ट है और उससे उस लेटर को वापस ले लेती है। फिर मोई उससे कहता है कि जाओ जाकर अपने लिए कुछ कपड़े खरीद लो, मेरी कंपनी में ज्वाइन करने के लिए मेरी तरफ से ये गिफ्ट है तुम्हारे लिए। नेक्स्ट सीन में लिन लिंजिंग के साथ एक मॉल में कपड़े खरीदने जाती है। वहाँ पर वो किंग को एक लड़के के साथ चिपकते हुए देखकर कहती है कि तुम मेंस को बहुत ही जल्दी चेंज करती हो। किंग उस लड़के से कहती है कि देखो यही वो लड़की है जिसके बारे में मैं बात कर रही थी, इसी ने हमारे बच्चे को मारा है। लिन तो ये सुनकर हैरान हो जाती है, किंग से पूछती है कि तो क्या तुम चैन को भी धोखा दे रही थी। वो लड़ वो लड़का अपने मरे हुए बच्चे का बदला लेने के लिए लिन को हिट करने की कोशिश करता है, लेकिन लिनजिंग अपने एक ही हाथ से उसे जमीन पर पटक कर लिन के साथ वहां से चला जाता है। नेक्स्ट सीन में किंग चैन को लिन के खिलाफ भड़का रही थी। वो कहती कि तुम्हें पता है मॉल में मैंने लिन को लिनजिंग को किस करते देखा, जरूर वो उस ब्लैक कार्ड को पाने के लिए लिनजिंग के पेट पर गई होगी। उसकी ये बातें सुनकर चैन उसे चिल्लाकर चुप होने के लिए कहता है। चैन को गुस्से में देखकर वो फिर से अपना ड्रामा स्टार्ट कर देती है कि हम तो शादी करने वाले थे ना, तो फिर आप मेरे साथ ऐसा बिहेव क्यों कर रहे हो। चैन भी उसे साफ साफ कह देता है कि मैंने हमेशा से तुम्हारी बहन को प्यार किया है, बस उस बच्चे के लिए मैं तुमसे शादी कर रहा था, लेकिन अब बच्चा नहीं है तो प्लीज़ ये शादी कैंसिल कर दो। ये बोलकर वो वहाँ से चला जाता है। नेक्स्ट सीन में वो लिन के पास फूलों का बुके लेकर आता है और उसे अपने घर चलने के लिए कहता है। लिन पूछती है कि कौन सा घर, तो वो कहता है कि वही घर जहाँ हम शादी के बाद रहने वाले थे। लिन कहती कि वो घर मेरा नहीं तुम्हारा और किंग का है, मेरा तुमसे और तुम्हारे उस घर से कोई भी रिश्ता नहीं है। जिस पर चैन भड़क जाता है और कहते कि तुम इस लिंजिंग के लिए मेरे साथ ऐसा कर रही हो ना, हमें अलग हुए थोड़े दिन भी नहीं हुए और तुम इसके साथ रिलेशनशिप में आ गई। वो कहती है कि किंग के साथ मिलकर तुमने मुझे चीट किया था और चीटिंग के बाद तुम मुझसे शादी करने वाले थे, तो अब मैं किसके साथ रिलेशनशिप में रहूं और किसके साथ ना रहूं, इससे तुम्हें कोई भी मतलब नहीं होना चाहिए। ये बोलकर वो वहाँ से चली जाती है। घर आकर लिन मोयू और मोमो के रिलेशनशिप की खबरें पढ़ती है। उन्हें पढ़कर वो गुस्से में लिंजिंग को कहती है कि अपने मास्टर के रूम से मेरा सामान निकालकर किसी और रूम में शिफ्ट कर दो, लेकिन लिंजिंग ये करने से मना कर देता है तो वो खुद ही अपना सामान निकालने लगती है। इतने में ही वहाँ पर मोयू आ जाता है और लिंजिंग से पूछता है कि यहाँ क्या हो रहा है। कहता है कि मैडम से मिलने चैन आया था, शायद इसीलिए उनका मूड खराब है। चैन का नाम सुनते ही मोयू भड़क जाता है और लिन से कहता है कि उन लोगों के कारण तुम्हें कितना कुछ सहना पड़ा, फिर भी तुम उनके पास जाना चाहती हो। लिन गुस्से में कहती है कि तुम्हें क्या फ़र्क पड़ता है, मैं चैन के पास जाऊँ या नहीं, तुम तो वैसे भी कुछ सालों बाद मोमो से शादी कर ही लोगे। मोमो का नाम सुनकर मोयू समझ जाता है कि ये जेलस हो रही है और फिर वो उसे किस करने लगता है। उसके बाद उठाकर उसे रूम में ले जाता है। नेक्स्ट डे जब लिन कंपनी आती है तो ये देखकर हैरान हो जाती है कि उसकी बॉस और कोई नहीं बल्कि उसकी सिस्टर किंग है। किंग उससे कहती है कि सिस्टर अब मैं आपके डायरेक्ट बॉस हूँ, तो जब चाहे आपको निकाल सकती हूँ। किंग ये कह रही होती है तभी वहाँ पर एक लड़की आती है मोयू की तरफ से फूल लेकर।
किंग वो फूल उस लड़की से छीनकर लिन से कहती है कि गलती से भी ये मत सोचिएगा कि ये फूल मोयू ने आपके लिए भेजे हैं। मोयू ने किंग के लिए फूल भिजवाए हैं, इसकी खबर मोमो को भी मिल जाती है। साथ ही असिस्टेंट उसे बताती है कि किंग वही लड़की है जिसे देखने मोयू हॉस्पिटल गया था, जो सुनकर तो उसे काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आता है और वो कहती है कि लगता है कि उस लड़की को उसकी औकात दिखानी पड़ेगी। नेक्स्ट दिन में मोयू घर जा रहा था, तभी उसके पास किंग आकर कहती है कि मास्टर मैं आपको ट्रीट देना चाहती हूँ। मोयू उसे मना करके वहाँ से जाने लगता है। फिर कुछ सोच कर कहता है कि कंपनी में डिज़ाइनर कॉम्पिटिशन होने वाला है, अगर तुम उसमें जीत गई तो हमारी कंपनी को आगे रिप्रेजेंट करोगी और मैं भी इसको सेलिब्रेट करने के लिए पार्टी रखूंगा। ये बोलकर वो वहाँ से चला जाता है, लेकिन पीछे से ये सारी बातें मोमो सुन लेती है और सोचती है कि किंग मोयू की ज़िंदगी में आज तक जितनी लड़कियाँ आई उनके साथ मैंने जो किया है उससे भी बुरा तुम्हारे साथ करूँगी। इधर जब मोयू घर आता है तो लिन उससे बात नहीं कर रही होती, तो वो लिंजिंग से पूछता है कि वो मुझसे बात क्यों नहीं कर रही है। तो लिंजिंग उसे बताता है कि जब आपने किंग के लिए फ्लावर भेजे थे तो मैडम भी वहीं पर थी, उस फ्लावर के कारण पूरी कंपनी में आपके और किंग के रिलेशनशिप की बातें हो रही हैं। जो सुनकर मोयू कहता है कि अच्छा मतलब वो फिर से जेलस हो रही है। ये बोलकर वो लिन के पास जाने लगता है। फिर उसका बड़ा भाई वहाँ आकर उससे पूछता है कि तुम्हारे उस लड़की के बीच में क्या चल रहा है। मोयू कहता है कि आपको मेरे अफेयर्स की चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, आप अपने काम से काम रखिए। और उसका भाई कहता है कि तुम अभी तक उस बात को भूले नहीं। मोयू गुस्से से कहता है कि मैं कैसे भूल जाऊं, आप भले ही सिर्फ डिसेबल हो गए हैं लेकिन अभी भी जिंदा है, लेकिन मेरी आंटी का क्या, वो तो आपकी वजह से मर गई ना, मैं आपको कभी माफ़ नहीं करूंगा। ये बोलकर वहाँ से जाने लगता है। उसका भाई उसे रोककर कहता है कि मैं नहीं चाहता कि तुम मुझे माफ़ करो, लेकिन कम से कम वो गलती मत करो जो मैंने की थी। नेक्स्ट सीन में मोयू ड्रिंक करके लिन के पास आता है और उसे कहता है कि प्रॉमिस करो कि मुझे छोड़कर कभी नहीं जाओगे। लिन उसके लिए हैंगओवर मेडिसिन लेकर आती है। मेडिसिन खाकर वो लिन को किस कर लेता है। लिन कहती कि मैं तुम्हारे लिए बाथ वाटर प्रिपेयर कर देती हूँ, लेकिन वो उसे कहीं नहीं जाने देता और अपनी गोद में बिठाकर फिर से कहता है कि मुझसे प्रॉमिस करो कि तुम मुझे छोड़कर कभी नहीं जाओगे। लिन उसे कोई रिप्लाई दे इससे पहले ही वो सो जाता है। नेक्स्ट सीन में लिन जब कंपनी जा रही होती है तो उसके पास उसके डैड आते हैं और कहते हैं कि चैन तुमसे शादी करने के लिए तैयार है तो उससे शादी कर लो ताकि वो हमारी कंपनी में इन्वेस्ट कर सके। लेकिन लिन शादी करने से सब मना कर देती है। तो डैड कहने लगते हैं कि भूलो मत कि ये कंपनी तुम्हारी मॉम की है, तो तुम्हें इसे बचाने के लिए चैन से शादी कर लेनी चाहिए। लिन कहती कि हाँ ये कंपनी मेरी मॉम की है जिसके पैसे का यूज़ आपने हमेशा अपनी मिस्ट्रेस और उसकी बेटी को प्लीज़ करने के लिए किया है, मैं यूचेन से शादी करके खुद को नहीं बेचूंगी। ये सुनते ही डैड उसे मारने लगते हैं, लेकिन लिन उनका हाथ पकड़ कर कहती है कि आपको बस लोगों को पीटना ही आता है, भूले मत कि आपने मुझसे अपने सारे रिश्ते तोड़ दिए हैं, तो अगली बार से मुझसे कोई हेल्प लेने मत आइएगा। ये बोलकर वो वहाँ से चली जाती है। नेक्स्ट दिन में लिन अपना सारा काम करके घर जाने लगती है। उसको वहाँ से जाते हुए देख किंग उसके कंप्यूटर के पास आकर उसके डिज़ाइन चोरी कर लेती है। इधर यू चैन लिन के पास आकर कहता है कि मैं तुमसे कुछ बात करना चाहता हूँ। लिन उसकी कोई भी बात सुनने से मना कर देती है, लेकिन वो उसके सामने नील डाउन होकर कहने लगता है कि आज मेरा बर्थडे है, प्लीज़ मेरे साथ एक आखिरी बार खाना खा लो। तो वो उसके साथ चली जाती है। मोयू उसे यूचेन के साथ जाते हुए देख लेता है और इससे पहले कि वो उनके पीछे जा पाता, किंग वहाँ आकर मोयू से पूछती है कि सिटी में मुझसे भी बहुत अच्छे अच्छे डिज़ाइनर है, तो आपने मुझे इस पोस्ट के लिए क्यों रखा।
मोयू कहता है कि यहाँ बहुत सारे डिज़ाइनर है, लेकिन सिर्फ एक डिज़ाइनर है जिसे मैं पसंद करता हूँ और वो तुम हो। जो सुनकर किंग कहती है कि लेकिन तुम्हारी शादी तो मोमो से होने वाली है। वो कहता है कि वो तो बस ऐसे ही मुझसे चिपकने की कोशिश करती है, मैं उसे और उसकी फैमिली को कोई भी भाव नहीं देता। ये बोलकर वहाँ से जाने लगता है। लेकिन जाते जाते मोमो को देखते हैं जो छुपकर उनकी बातें सुन रही थी, मतलब कि उसने मोमो को सुनाने के लिए ये सब कहा था। घर पर मोयू के पास आकर मोमो कहती है कि मैंने तुम्हारी और किंग की सारी बातें सुन ली, तुम जानते हो ना तुम्हारे डैड मुझसे तुम्हारी शादी करवाना चाहते हैं, अगर उन्हें ये सब बातें पता चली तो वो तुम्हें छोड़ेंगे नहीं। और कहती कि तुम भूलो मत कि मैं तुम्हारी फियांसी हूँ, तुम कुछ भी कर लो मुझसे ही तुम्हारी शादी होगी। मोयू कहता है कि पिछले दस सालों में वो सब लड़कियाँ जो मेरे पास आने की कोशिश करती थी, तुमने उनके साथ जो कुछ भी किया है उस सबका एविडेंस मेरे पास है, अगर तुम नहीं चाहती कि मैं उसे पब्लिक करूँ तो चुप रहो। ये बोलकर वो वहाँ से चला जाता है और इधर मोमो को लगता है कि मोयू किंग के लिए ये सब कुछ कर रहा है। इधर हम चैन और लिन को देखते हैं जहाँ पर चैन वही घिसी पिटी बातें बोलकर उससे माफ़ी मांग रहा होता है, लेकिन किंग उसे माफ़ नहीं करती और उसे बताती है कि किस तरह तुम्हारे डैड ने मुझे परेशान किया था। लेकिन वो कहता है कि अभी तो तुम ठीक हो ना, इसका मतलब मेरे डैड इतने भी ज़्यादा क्रूल नहीं है, प्लीज़ मुझे तुम एक्सेप्ट कर लो। लेकिन लिन को तो काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आता है उसकी बातें सुनकर, वो वहाँ से जाने लगती है। तो उसे रोकने के चक्कर में चैन उसकी ड्रेस फाड़ देता है, जिससे चैन को लिन का लव बाइट दिख जाता है। जब लिन घर जा रही थी तो चैन उसे पकड़कर उसके साथ ज़बरदस्ती करने लगता है। लिन उसे मना करती है तो वो कहता है कि मुझे लगा तुम एक क्लीन और प्योर लड़की हो, इसलिए मैंने कभी तुम्हें टच नहीं किया, लेकिन तुम भी दूसरे मैन के साथ सो रही थी। लिन रोते हुए चैन से कहती कि प्लीज़ मुझे छोड़ दो, नहीं तो बाद में तुम्हें पछतावा होगा। चैन कहता है कि अब तक मैंने तुम्हें छोड़ रखा था इसलिए मुझे पछतावा हो रहा है। ये बोलकर वो उसके साथ जबरदस्ती करने लगता है। तभी वहाँ पर मोयू आकर उसे लिन से अलग करता है। मोयू को देखकर लिन उसे गले लगाकर रोने लगती है। चैन मोयू से कहता है कि मिस्टर मोयू, मैं अपनी फियांसे के साथ इंटीमेट होने की कोशिश कर रहा हूँ, क्या इससे आपको कोई प्रॉब्लम है? वो कहता है कि तुम अपनी फियांसे नहीं बल्कि मेरी वाइफ के साथ इंटीमेट होने की कोशिश कर रहे हो। जो सुनकर वो तो हैरान हो जाता है और उससे पूछता है कि लेकिन ये तो लिनजिंग की गर्लफ्रेंड थी। मोयू उसकी बात नहीं सुनता और उसे मारने लगता है। लिन उसे रोककर कहती कि बस करो नहीं तो ये मर जाएगा। मोयू चैन को ये बोलकर वहाँ से चला जाता है कि अगर किसी को भी हमारे रिलेशनशिप के बारे में पता चला तो मैं तुम्हें मौत से भी बुरी सजा दूंगा। नेक्स्ट सीन में मोयू लिन की चोट पर मेडिसिन लगा रहा था। लिन कहती है कि मैं उसके साथ नहीं जाना चाहती थी। ये सुनते ही मोयू चिल्लाकर उसे कहने लगता है कि अगर मैं थोड़ी देर लेट हो जाता तो तुम्हारे साथ क्या हो सकता था, तुम जानती भी हो। इस बार तो मैं आ गया लेकिन अगली बार क्या? लिन कहती कि अगली बार कभी नहीं आएगा, मैं कभी भी उस चैन से नहीं मिलूंगी। जो सुनकर मोयू चिल्लाना बंद कर देता है तो लिन उसके चिक पर किस करती है। फिर मोयू उसे उठाकर रूम में ले जाने लगता है। लिन कहती है कि मैं अभी भी इंजर्ड हूँ, तो वो कहता है कि चिंता मत करो, आज मैं तुम्हें टच नहीं करूँगा। नेक्स्ट दिन में जब लिन कंपनी आती है तो उसे उसकी कलीग उस पर किंग के डिज़ाइन को चोरी करने का आरोप लगाने लगती है। जब लिन उस डिज़ाइन को देखती है तो, तो उसे पता चलता है कि ये तो उसी के डिज़ाइन है जिसको किंग अपना बता रही थी। वो किंग के पास जाकर उसे कहती है कि मेरे डिज़ाइन तुमने चोरी किए और उल्टा मुझ पर ही चोरी का इल्ज़ाम लगा रही हो। किंग कहती है कि मैंने तुम्हारे डिज़ाइन चोरी किए, तुम्हारी इस बात पर कोई भी भरोसा नहीं करेगा और मेरे पास तो मोयू का भी सपोर्ट है। मोयू का नाम सुनते ही वहाँ पर मोमो आ जाती है और किंग से कहती है कि मेरा फियांसे तुम्हें क्यों सपोर्ट करेगा। किंग कहती है क्योंकि वो मुझसे प्यार करता है और आपको बिल्कुल वैल्यू नहीं देता। जो सुनकर मोमो तो भड़क जाती है और उससे कहती है कि मैं उसकी फियांसी हूँ।
जिसको उसकी फैमिली ने एक्सेप्ट किया है, और तुम कौन हो? बस वो लड़की जो उसे सीड्यूस करना चाहती है। मोमो लिन से कहती कि तुमने कहा इसने तुम्हारे डिज़ाइन चोरी किए हैं, क्या ये सच कह रही है? किंग कहती कि इसके पास कोई एविडेंस नहीं है कि मैंने इसके डिज़ाइन चुराए हैं। लिन कहती कि किसने कहा कि मेरे पास एविडेंस नहीं है। उनको वो एक रिकॉर्डिंग दिखाती है जिसमें वो लिन के डिज़ाइन चोरी कर रही होती है। ये रिकॉर्डिंग दिखाकर लिन उससे कहती है कि तुम्हारे बेकार डिज़ाइन देखकर मुझे लग ही रहा था कि तुम मेरे डिज़ाइन चुराने की कोशिश करोगी, इसीलिए मैंने अपने कंप्यूटर के पास कैमरा लगा दिया था। वो उस रिकॉर्डिंग को देखकर लिन को मारने लगती है, लेकिन मोमो उसका हाथ पकड़ लेती है और उसे वहीं के वहीं डिज़ाइन चोरी करने के लिए फायर कर देती है। नेक्स्ट दिन में लिन घर आकर मोहित से पूछती है कि ये सब क्या चल रहा है। किंग खुद को तुम्हारी गर्लफ्रेंड बता रही है, मोमो खुद को तुम्हारी फियांसी बता रही है और तुम मुझे अपनी वाइफ बताते हो। मोयू उसे समझाता है कि मोमो उन लड़कियों का बहुत बुरा हाल करती है जो मेरे करीब आने की कोशिश करती है, इसलिए तुम्हें सेफ रखने के लिए मैं मोमो के सामने ये दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि किंग मेरी गर्लफ्रेंड है। जिस पर लिन कहती है कि अच्छा, इसलिए उस दिन तुमने उसे फूल भेजे थे ताकि मोमो को विश्वास हो जाए कि तुम उसके बॉयफ्रेंड हो। मोई कहता है कि हाँ, अब तुम मेरे एक्सेंट को समझ गई हो। लिन कहती है लेकिन मेरे मन में एक क्वेश्चन और भी है, इतनी सारी लड़कियों में से तुमने मुझे ही क्यों वाइफ बनाया? मोयू कहता है कि तुम्हें याद है छः साल पहले तुम पानी में डूब रही थी, तब मैंने तुम्हारी जान बचाई थी। मुझे बचपन से ही लड़कियों को टच करने से एलर्जी होती थी, लेकिन जब मैंने तुम्हारी जान बचाई तब मुझे कोई एलर्जी नहीं हुई थी। यहाँ पर हमें पता चलता है कि मोयो इतने सालों से उसे ढूंढ रहा था और लिंजिंग उस दिन स्विमिंग पूल के पास यही बात कर रहा होता है। लेकिन यहाँ पर लिन मोई को गलत समझ लेती है कि मोई उससे प्यार नहीं करता, बल्कि वो उसके साथ इसलिए है क्योंकि उसे दूसरी लड़कियों से एलर्जी है, वो बस उसकी बॉडी चाहता है। तब सोचकर उसका दिल टूट जाता है और वो वहाँ से चली जाती है। अब इससे पहले कि मोयू लिन के पास जाकर उसकी गलतफहमी दूर कर पाता, उसे कोई फोन करके बताता है कि तुम्हारे डैड हॉस्पिटल में एडमिट है। नेक्स्ट सीन में वो हॉस्पिटल अपने डैड से मिलने आता है। उसके डैड उसे देखकर कहते हैं कि मुझे तो लगा था कि मेरे मरने के बाद ही तुम आओगे। वो कहता है कि चिंता मत करिए, आपकी मौत ज़्यादा दूर नहीं है। डैड पूछते हैं कि वैसे तुम मोमो से शादी कब कर रहे हो? वो कहता है कि आप उससे मेरी शादी इसलिए करवाना चाहते हैं ना ताकि मुझे और अच्छे से कंट्रोल कर सके। मेरी एक बात ध्यान से सुन लीजिए, मैं इस ज़िंदगी में तो कभी भी उससे शादी नहीं करूँगा। जो सुनकर डैड गुस्से में ग्लास उठाकर फेंक देते हैं। मोयू कहता है कि इन चीज़ों से मैं नहीं डरता, आपने मेरी माँ के साथ जो किया है ना उसके बाद मेरा डर निकल चुका है। डैड कहते हैं कि तुम्हें कितनी बार कहा है वो बस एक एक्सीडेंट था। वो कहता है कि आप कितनी बार भी कहें मैं इस बात को कभी नहीं मानूंगा कि उनकी मौत एक एक्सीडेंट थी, आपने उन्हें और उनके अनबॉर्न चाइल्ड को मारा है। ये बोलकर वो वहाँ से जाने लगता है। तभी उसके डैड कहते हैं कि उस लड़की का नाम लिन है ना, मैं बूढ़ा हो गया हूँ लेकिन मेरी हड्डियों में इतनी तो ताकत है कि मैं उस लड़की की जान ले सकूँ। जो मैंने तुम्हारे बड़े भाई के साथ किया है वो मैं तुम्हारे साथ भी कर सकता हूँ। ये सुनते ही मोयू उनके पास आकर उनका कॉलर पकड़ लेता है और कहता है कि अगर आपने उसके साथ कुछ भी किया तो मैं आपको मौत से भी बड़ी सज़ा दूंगा। अब हमें लिन के घर का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर उसके डैड उसे कहते हैं कि एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके सबको ये बता दो कि तुम्हारे वो डिज़ाइन किंग ने चोरी नहीं किए थे। लेकिन लिन तो ऐसा करने से साफ मना कर देती है। तो डैड कहते हैं कि क्या तुम्हें अपनी छोटी बहन की चिंता नहीं है? तुम तो लिनजिंग जैसे अमीर आदमी के साथ शादी करके सेटल हो जाओगी, लेकिन इस बेचारी का क्या होगा? चोरी के आरोप के बाद इसे कोई जॉब भी नहीं दे रहा है। लिन कहती कि ठीक है, अगर आप सच में चाहते कि मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस करूँ तो पहले अपनी मिस्ट्रेस को कहिए कि वो मेरे सामने नील डाउन हो। जो सुनकर किंग तो चिल्लाने लगती है, लेकिन मॉम लिन के सामने नील डाउन हो जाती है। तो लिन कहती कि अपना सर भी झुकाइए। जो सुनकर डैड कहते कि तुम बहुत ज़्यादा हार्टलेस हो। लिन कहती कि आप लोगों ने जो मेरी माँ के साथ किया है ना उसका तो ये वन परसेंट भी नहीं है। उसकी स्टेप मदर उसके सामने अपना सर झुका लेती है और कहती है कि मैंने तुम्हारी रिक्वेस्ट मान ली है, अब तो तुम प्रेस कॉन्फ्रेंस करोगी ना।
लिन कहती कि मैंने कब कहा कि मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस करूंगी, जो सुनकर किंग उसे मारने लगती है, लेकिन लिंजिंग उसे पकड़कर ज़मीन पर गिरा देता है, जो देखकर लिन के डैड उसे कहते हैं कि पता नहीं तुम जैसे दुष्ट लड़की मेरी फैमिली में कहाँ से आ गई। फिर कहने लगते हैं कि चलो तुम प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं कर सकती तो मेरी ये मदद कर दो, यू फैमिली ने हमारी कंपनी से अपनी इन्वेस्टमेंट वापस ले ली है तो तुम हमें टेन मिलियन दे दो। लिन उन्हें बहुत रूडली जवाब देती कि मेरे पास पैसे नहीं हैं। उसके डैड कहते हैं कि लिजिंग तुम्हारा बॉयफ्रेंड है, इसके पास तो ज़रूर टेन मिलियन होंगे। जिस पर लिंजिंग कहता है कि टेन मिलियन तो मेरे लिए बहुत छोटा अमाउंट है, अगर लिन मुझे देने को कहेगी तो मैं भी आपको पैसे दे दूंगा। लिन कहती कि ठीक है, फिर आप अपनी कंपनी के सिक्सटी परसेंट शेयर मुझे दे दीजिए, मैं आपको टेन मिलियन दे दूंगी। डैड कहते कि मेरे पास सिक्सटी परसेंट शेयर नहीं है तो मैं कैसे दे सकता हूँ। वो कहती कि आपकी मिस्ट्रेस और आपकी प्यारी बेटी दोनों के शेयर्स मिलाकर टोटल सिक्सटी परसेंट हो रहे हैं। जो सुनकर स्टेप मॉम कहती है कि क्या तुम हमारी कंपनी पर अपना कब्जा जमाना चाहती हो हमारे शेयर्स लेकर। वो कहती कि शायद आप भूल गई है कि ये कंपनी मेरी माँ ने बनाई है और आप लोग इस पर कब्जा जमा कर बैठे हुए हो। किंग कहती कि हम लोग कभी तुम्हें अपने शेयर्स नहीं देंगे। और अपने डैड के कान में कहती है कि आप टेंशन मत लीजिए, मेरा बॉयफ्रेंड मोयू है, मैं उसे पैसे लेकर आपको दे दूंगी। जो सुनकर उसके डैड हंसकर उसे कहते हैं कि शेयर्स के बारे में सोचना भी मत, और वहाँ से चले जाते हैं। लिंजिंग लिन से पूछता है कि अब आप शेयर्स कैसे लेंगे, तो लिन उससे कहती है कि चिंता मत करो, वो लोग ज़रूर वापस आएंगे। नेक्स्ट सीन में लिन घर पहुंचकर देखती है कि मोयू ने ड्रिंक कर रखी है। लिन उसे संभालती है। मोयू नशे में उससे पूछता है कि तुम मुझसे प्यार क्यों नहीं करती। लिन कहती है कि तुमने बहुत ज़्यादा पी रखी है, हम कल बात करेंगे। तभी दोनों बेड पर गिर जाते हैं। वो फिर एक बार पूछता है कि तुम मुझसे प्यार क्यों नहीं करती। वो उसे जवाब देती है क्योंकि तुम बहुत ज़्यादा क्रूल और एरोगेंट हो, तुम्हें सिर्फ मेरी बॉडी चाहिए। जो सुनकर मोई को तो काफ़ी गुस्सा आता है कि तुम मेरे बारे में ऐसा सोचती हो तो फिर ठीक है। नेक्स्ट दिन मॉर्निंग का दिखाया जाता है जहाँ पर लिन मोई से डिवोर्स मांगने लगती है। डिवोर्स का नाम सुन के तो वो हैरान हो जाता है और उससे कहता है कि कल रात मैं नशे में था इसलिए वो सब किया। ये बोलकर वहाँ से जाने लगता है। तो लिन कहती है कि तुम मेरे साथ इसलिए हो ना क्योंकि तुम्हें मेरी बॉडी चाहिए, डाइवोर्स के बाद भी मेरी बॉडी का यूज़ करके तुम अपनी नीड्स को पूरा कर सकते हो। जो सुनकर मोई गुस्से में उसे किस करने लगता है। तो लिन उसे खुद से अलग करके पहले उसे एक जोरदार थप्पड़ लगाती है और फिर रोने लगती है और रोते हुए कहती है कि मेरे से कभी कोई प्यार नहीं करता, ना यूचेन ने कभी मुझसे प्यार किया, ना ही कैंग फैमिली ने। और फिर मैं तुमसे मिली तो लगा कि तुम मुझसे प्यार करते हो, लेकिन तुम भी बस मुझे यूज़ कर रहे हो। जो सुनकर मोयू कहता है कि तुम्हें किसने कह दिया कि मैं तुमसे प्यार नहीं करता। जो सुनकर वो मोयू को किस करती है। वो कहता है कि क्या तुम भी मुझसे प्यार करती हो। लेकिन शर्माते हुए कहती है कि थोड़ा सा। वो पूछता है कि थोड़ा सा क्यों, तो वो कहती है कि अभी अभी यूचेन से मेरा ब्रेकअप हुआ है इसलिए अभी मैं तुमसे प्यार नहीं कर सकती। मोयू कहता है कि आगे से मेरे सामने किसी भी मैन का नाम मत लेना। जो सुनकर वो मुस्कुराने लगती है। नेक्स्ट सीन में मोई के पास कोई लड़की आती है, उसे लगता है कि लिन है इसलिए वो खुश हो जाता है, लेकिन वो मोमो होती है। मोमो उससे पूछती है कि तुमने किसका आना एक्सपेक्ट किया था। मोई उससे कहता है कि अगर तुम फिर से वेडिंग डेट के बारे में बात करने आई हो तो मैं तुम्हें बता दूं कि मैं तुमसे कभी शादी नहीं करूंगा। जो सुनकर वो गुस्सा हो जाती है और कहती है कि अब तो वो लड़की भी कंपनी से चली गई, फिर भी तुम वेडिंग के लिए नहीं मान रहे, आखिर कमी क्या है मुझ में।
वो कहता है कि मेरी माँ के मर्डर में तुम्हारे डैड इन्वॉल्व थे, इसलिए मैं तुमसे कभी शादी नहीं करूँगा, जो सुनकर मोमो वहाँ से चली जाती है। नेक्स्ट दिन में उसके डैड उस पर गुस्सा कर रहे थे क्योंकि मोई उससे शादी करने के लिए एग्री नहीं हो रहा था। मोमो कहती कि वो इसलिए मुझसे शादी नहीं करना चाहता क्योंकि आप उसकी माँ के मर्डर में इन्वॉल्व थे, जिस पर डैड तो उसे थप्पड़ लगा देते हैं और कहते हैं कि उसे तुमसे शादी करनी है या मुझसे, मेरी वजह से तुम्हारी शादी में क्या प्रॉब्लम आ सकती है। मोमो कहती है कि ये सब उस चुड़ैल किंग की वजह से हो रहा है, वो उससे प्यार करता है इसलिए मुझसे शादी नहीं कर रहा। डैड कहते हैं कि तो उसके साथ वही करो जो बाकी लड़कियों के साथ करती आई हो, और अगर कुछ ऐसा वैसा हुआ तो मैं संभाल लूँगा। नेक्स्ट दिन में मोई ऑफिस से घर जा रहा था तो उसके पास किंग आकर कहती है कि लिन ने मुझ पर झूठा इल्ज़ाम लगाकर मुझे कंपनी से बाहर निकलवा दिया। मोई पूछता है कि तो तुम उसके साथ अब क्या करना चाहती हो? वो कहती कि आप उसे भी कंपनी से बाहर निकाल दो। मोई पूछता है कि बस इतना ही चाहती हो? तो वो कहती कि नहीं, मैं चाहती हूँ कि आप कुछ गुंडे हार करे जो उसके मजे ले, उसके बाद मैं उसे उठाकर जंगली जानवरों के बीच फेंक दूंगी। जो सुनकर मोई को तो काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आता है, लेकिन वो अपने गुस्से को कंट्रोल करके कहता है कि सबके बदले मुझे क्या मिलेगा। वो उसे कार्ड देकर कहती है रूम नंबर 808 में मैं आज रात आपका इंतजार करूंगी। जब मोई उससे बातें कर रहा था तो उसे लिंग ने देख लिया था और वो कॉल करके पूछती है कि तुम कहाँ हो। वो कहता है कि क्लाइंट के साथ मीटिंग कर रहा हूँ। उसे झूठ बोलता देख लिन नाराज़ होकर वहाँ से चली जाती है। इधर जब मोई को अपना कार्ड देकर किंग वहाँ से जाती है तो वो किसी को कॉल करके कहता है कि किंग रूम नंबर 808 में है, मैंने जो करने को कहा था वो करो, लेकिन उसे मोमो से बचा कर रखना। जब मोई घर आता है तो लिन उसकी बॉडी को चेक करने लगती है कि कहीं ये किंग के साथ इंटीमेट होकर तो नहीं आया है। उसे ऐसा करता देख मोई उसे पकड़कर अपनी गोद में बिठा लेता है। लिन कहती कि सच बताओ, तुम उसके साथ टाइम स्पेंड करके आए हो ना? मोई पूछता है कि किसके साथ? वो कहती कि मैंने तुम्हें और किंग को बातें करते हुए देख लिया था, तुमने मुझसे झूठ बोला कि तुम क्लाइंट के साथ मीटिंग में हो। वो कहता है कि वो तो मुझसे कुछ पूछ रही थी। लिन कहती है कि वो तुमसे कुछ पूछती नहीं, बस तुम्हें हर वक्त सेड्यूस करती रहती है। मोई उसे किस करके कहता है कि आजकल तुम कुछ ज़्यादा ही वाइल्ड चीज़ें सोचने लगी हो। नेक्स्ट डे जब लिन कंपनी आती है तो उसकी कलीग उससे कहती है कि तुमने वो न्यूज़ देखी, सच में किंग कितनी ज़्यादा घटिया है ना। लिन पूछती है कि कौन सी न्यूज़? वो कहती है कि तुम्हें नहीं पता, किंग कल होटल रूम में बहुत सारे मेंस के साथ हैंग आउट कर रही थी, उसकी हैंग आउट वाली वीडियो पूरे इंटरनेट पर वायरल है। लिन अपनी कलीग से बातें कर ही रही होती है कि तभी उसके डैड उसे कॉल करके चिल्लाने लगते हैं कि तुम अपनी सिस्टर के साथ ऐसा कैसे कर सकती हो, भले ही वो कैसी भी है लेकिन तुम्हारी सिस्टर है, तुम उसके पास इतने सारे आदमी कैसे भेज सकती हो। लिन कहती है कि मैंने उसके साथ कुछ नहीं किया है, मुझे भी इस न्यूज़ के बारे में अभी पता चला है। इतने में ही कंपनी में उसकी स्टेप मदर आकर हंगामा करने लगती है कि तुम बहुत ही पॉइजनस गर्ल हो, पहले तुमने मेरी बेटी की शादी कैंसिल की, फिर उसका मिसकैरेज करवा दिया, फिर मुझे अपने सामने नील डाउन होने पर मजबूर किया और अब इतने सारे गुंडों को भेजकर मेरी बेटी को बदनाम कर रही हो। मेरी इनोसेंट बेटी ने तुम्हारा क्या बिगाड़ा था जो तुमने उसके साथ ऐसा किया। स्टेप मॉम ये जानबूझकर कह रही थी ताकि कंपनी में लिन की इमेज खराब हो जाए। स्टेप मॉम की बातें सुनकर सारे कलीग्स आपस में गॉसिप करने लगते हैं। ये सब देखकर लिन उन्हें कंपनी से बाहर निकालने की कोशिश करती है, लेकिन वो नहीं जाती और जोर जोर से हंगामा करने लगती है। तो लिन भी उनकी बेटी की सच्चाई सबको बताने लगती है कि कैसे उनकी बेटी ने उसके फियांसे को छीन लिया, उसका डिज़ाइन चोरी किया और तो और किसी और के बच्चे को यू फैमिली का ग्रैंड चाइल्ड बता रही थी।
पहले तो स्टेप मॉम लिन की बुराई सबके सामने कर रही थी, लेकिन जब उनकी बेटी की सच्चाई सबको पता चलने लगती है तो वो उनसे बर्दाश्त नहीं होता और वो फ्रस्ट्रेट होकर पानी का गिलास लिन की तरफ फेंकती हैं, लेकिन मोयू आकर उसे बचा लेता है और सिक्योरिटी को बुलाकर उन्हें बाहर निकालने के लिए कहता है। मोयू को लिन की हेल्प करते देख स्टेप मॉम कहने लगती है कि तुम तो मेरी बेटी को पसंद करते हो ना। इतने में ही वहाँ पर मोमो आ जाती है और स्टेप मॉम को कहती है कि आपको किसने कह दिया कि आपकी बेटी को पसंद करता है। स्टेप मॉम कहती कि तुम कौन हो। वो कहती है कि वाह, आपकी बेटी ने आपको मोयू के बारे में बताया लेकिन मेरे बारे में नहीं बताया, मैं मोयू की फियांसी हूँ। इनकी बातें चल ही रही होती है तभी किंग की कुछ और प्राइवेट वीडियोस इंटरनेट पर लीक होती हैं, जिससे स्टेप मॉम तो शौक में ही चली जाती है और मोमो खुद से कहती है कि किंग तुमने अपनी औकात भूल के मोयू के करीब जाने की कोशिश की थी, अब देखती हूँ कि मो फैमिली तुम्हें कैसे एक्सेप्ट करती है। नेक्स्ट सीन में मोयू लिंजन से पूछता है कि ये सब कैसे हुआ। लिंजन कहता है कि जैसा कि आपने कहा था हम उसे वाइल्ड एनिमल के पास ले जाकर डराने वाले थे, लेकिन बीच में ही मोमो के आदमियों ने उसे किडनैप कर लिया। अभी वहाँ पर लिन आकर मोयू से पूछने लगती है कि क्या ये सब कुछ तुमने करवाया, आखिर तुम उसके साथ ऐसा कैसे कर सकते हो। वो कहता है कि उन लोगों ने तुम्हारे साथ कितना बुरा किया और तुम्हें अभी भी उनकी चिंता है। लिन कहती कि उन्होंने मेरे साथ बुरा किया और मैं उन्हें पनिश भी करना चाहती हूँ, लेकिन पनिश करने के बहुत सारे तरीके होते हैं, लेकिन तुमने सबसे क्रूल तरीका यूज़ किया है। ये सब वो कह ही रही होती है तभी लिंजिंग फ़ोन में न्यूज़ देखकर उन्हें बताता है कि किंग ने सुसाइड करने की कोशिश की। नेक्स्ट इन हॉस्पिटल का दिखाया जाता है जहां पर लिन याद कर रही थी कि कैसे उन गुंडों ने उसके साथ बदतमीजी की थी। डॉक्टर आकर उसकी मॉम को कहती है कि विक्टिम की कंडीशन काफ़ी ज़्यादा ख़राब है और वो कभी भी प्रेग्नेंट नहीं हो पाएगी। डॉक्टर के जाने के बाद उसकी मॉम उससे कहती है कि कोई बात नहीं, तुम जिंदा हो, यही हमारे लिए बहुत बड़ी बात है। तभी किंग कहने लगती है कि ये सब उस लिन की वजह से हुआ है, मैं उसे छोड़ूंगी नहीं। ये बोलकर वो पागलों की तरह हंसने लगती है। इतने में ही वहाँ पर चैन के डैड आकर उसको उसके बॉयफ्रेंड के साथ वाली फ़ोटो दिखाते हैं और उससे पूछते हैं कि क्या वो बच्चा सच में चैन का था। उसकी मॉम कहती है कि ये सब फेक फोटोज़ हैं, इसे लिन ने किंग को बदनाम करने के लिए बनवाई है। लिन का नाम सुनते ही चैन कहता है कि झूठ मत बोलिए, शुरू से ही ये मेरे साथ खेल रही थी। जब पहली बार मैं स्टेज पर इससे मिला था वो इसने पहले से ही प्लान करके रखा था। उसके बाद हर चीज़ जो हमारे बीच में हुई थी ये सब इसने पहले से ही प्लान करके रखी थी। सच तो ये है कि इसने कभी मुझसे प्यार ही नहीं किया, ये बस लिन से मुझे छीनना चाहती थी। जो सुनकर किंग कहती कि ठीक है मैंने गलत किया, लेकिन तुम्हारा क्या, जब तुम्हें मेरी मिसकैरेज की न्यूज़ मिली तो तुमने भी तो मुझसे शादी करने से मना कर दिया। ये बोलकर वो साइको की तरह चैन और उसके डैड पर चिल्लाने लगती है कि तुम सबके सब लिन से मिले हुए हो, उसके साथ साथ मैं तुम्हें भी मार डालूंगी। इधर लिनजिंग मोयू और लिन को आकर बताता है कि किंग अब सेफ है। मोयू लिन से कहता है कि तुम अब यहाँ नहीं रह सकती, मैं लिनजिंग के साथ तुम्हें किसी सेफ जगह पर भेज रहा हूँ। जो सुनकर लिन कहती है कि तो क्या अब तुम मुझे बंदी बनाने की कोशिश कर रहे हो, अब तो मुझे तुमसे डर लगने लगा है, हम एक ही रूम में रहते हैं, एक साथ सोते हैं, लेकिन फिर भी आज तक मैं तुम्हें समझ नहीं पाई। ये बोलकर वो वहाँ से चली जाती है। उसके जाने के बाद लिनजिंग मोई को बताता है कि ये सब मोमो ने अकेले नहीं किया, उसकी फैमिली ने भी उसका साथ दिया है। मोयू कहता है कि तो मोमो के साथ साथ उसकी फैमिली को भी सबक सिखाना पड़ेगा।
नहीं तो आज इन्होंने किंग के साथ ऐसा किया है, कल ये लोग लिन के साथ भी ऐसा कुछ कर सकते हैं और मैं लिन पर किसी भी तरह का खतरा नहीं आने दे सकता। नेक्स्ट सीन में मोमो अपने डैड से कह रही होती कि प्लीज़ आप मुझे बचा लीजिए, इस केस की इन्वेस्टिगेशन मोयू कर रहा है, अगर उन गुंडों ने उसे मेरा नाम बता दिया तो वो मुझे नहीं छोड़ेगा। उसके डैड कहते हैं कि तो किसने कहा था ऐसा करने के लिए, उस लड़की को सबक सिखाने के और भी तरीके थे, लेकिन तुमने वो तरीका चुना जिससे तुम खुद मुसीबत में पड़ गई हो। अब मैं इन चीज़ों को कैसे ठीक करूँगा। मोमो कहती कि उसकी एक सिस्टर है लिन नाम की, उस फैमिली में हर कोई हर चीज़ के लिए उसे ही रिस्पॉन्सिबल बताता है, तो आप सारा ब्लेम उस पर डाल दीजिए, किसी को कोई शक नहीं होगा। उसके डैड कहते हैं कि ठीक है मैं ये कर दूंगा, लेकिन तुम सबसे पहले ये बताओ कि तुम्हारे और मोई के बीच चीज़ें कब ठीक होगी। तुम एक लड़की हो, अगर वो तुमसे शादी करने के लिए तैयार नहीं हो रहा है तो तुम उसे सिड्यूस करो। ये बोलकर उसे कुछ मेडिसिन देते हैं और कहते हैं कि इन मेडिसिन के हेल्प से तुम उसे अपना बना सकती हो। इधर लिन लिनजिंग के साथ किसी सेफ जगह पर जा रही थी तो वो लिनजिंग से पूछने लगती कि तुम बहुत पहले से मोयो के साथ हो, मुझे बताओ वो कैसा इंसान है। लिनजिंग कहता है कि मास्टर ने बचपन से बहुत कुछ सहा है, जब वो छोटे थे तभी उनकी मॉम की डेथ हो गई थी, उसके बाद उन्हें उनकी आंटी ने पाला, लेकिन एक दिन सबको ये पता चला कि उनके एल्डर ब्रदर और उनकी आंटी रिलेशनशिप में हैं और फिर पता नहीं कैसे है कि एक्सीडेंट में उनकी आंटी की डेथ हो गई। लिन पूछती है कि लेकिन उसके बड़े भाई और आंटी रिलेशनशिप में कैसे हो सकते हैं। लिनजिंग बताता है कि बड़े भाई को उनके डैड ने अडॉप्ट किया था, आंटी और बड़े भाई दोनों ब्लड रिलेटेड नहीं थे। वो आगे पूछती है कि क्या सच में आंटी की डेथ एक एक्सीडेंट थी। वो कहता है कि ये तो आपको मास्टर ही बता सकते हैं। लिनजिंग लिन को ये बातें बता ही रहा था तभी वो देखता है कि कुछ लोग कार से उनका पीछा कर रहे हैं। वो स्पीड बढ़ाकर उनसे आगे निकलने की कोशिश करता है, लेकिन वो लोग लिनजिंग की कार के आगे आकर अपनी कार खड़ी कर देते हैं। लिनजिंग अपनी कार से उतरकर लिन का हाथ पकड़कर वहाँ से भागने की कोशिश करता है। इधर हमें मोमो के घर का सीन दिखाया जाता है। वो चाय में अपने डैड की दी हुई मेडिसिन मिलाई रही होती है मोई को पिलाने के लिए। तभी मोई वहाँ आ जाता है और उससे पूछता है कि तुमने मुझे क्यों बुलाया है। वो फिर उससे वही क्वेश्चन पूछती है कि पूरी सिटी में मुझसे सुंदर लड़की और कोई नहीं है, तो तुम मुझसे शादी क्यों नहीं कर रहे। वो कहता है कि तुम्हें पता है मेरी माँ की डेथ कैसे हुई। वो कहती है कि चाइल्ड बर्थ के टाइम लेबर पेन से तुम्हारी माँ की डेथ हुई थी। वो कहता है कि मेरे डैड ने मेरी माँ को कैद करके रखा था, डिलीवरी के टाइम उनके पास कोई नहीं था, इसी कारण उनकी डेथ हो गई थी और मेरे डैड के हर बुरे काम में तुम्हारे डैड ने उनका पूरा पूरा साथ दिया था। माँ को कैद करने में भी तुम्हारे डैडी उनके साथ थे, इसीलिए जब मैं तुम्हें देखता हूँ तो मुझे तुम्हारी जान लेने का मन करता है जैसे मेरी माँ की जान गई थी। जो सुनकर मोमो डर जाती है और कहती है कि मेरे डैड ने जो किया सो किया, मैं तो इनोसेंट हूँ ना। तो वो हंसने लगता है और कहता है कि अगर तुम इनोसेंट हो तो वो लड़कियां जो मेरे पास आने की कोशिश करती थी उन्हें गायब किसने करवाया, तुम इनोसेंट नहीं बल्कि एक जहरीली लड़की हो। जो सुनकर वो हंसने लगती है और मोई से कहती है कि जहरीली मैं नहीं वो लड़कियां थी, ये जानते हुए भी कि मैं तुम्हारी फियांसी हूँ तुम्हारे पास आने की कोशिश करती थी, उनके साथ मैंने जो किया अच्छा किया। और कहती कि मैं ये भी जानती हूँ कि किंग केस के एविडेंस तुम्हारे पास है, अगर तुम पुलिस ऑफिसर की फैमिली वालों को सेफ देखना चाहते हो तो वो एविडेंस उन्हें देने की कोशिश भी मत करना। जिसमें मोयू कहता है कि वो सब तुमने करवाया था, अच्छा हुआ तुमने ही एडमिट कर लिया। वो कहती है कि हाँ किंग के साथ मैंने ही वो सब करवाया था और इस सब का क्रेडिट तुम्हें जाता है, जब भी मुझसे कोई मिलता है तो वो मुझे तुम्हारी फ्यूचर वाइफ की तरह देखता है।
लेकिन इन छब्बीस सालों में तुमने कभी मुझे उस नज़र से नहीं देखा। इस बात से मैं बहुत फ्रस्ट्रेट हो गई हूँ, इसलिए जो भी लड़की तुम्हारे करीब आने की कोशिश करती है मैं उसे हमेशा के लिए गायब करवा देती हूँ। तो मोयू वहाँ से जाने लगता है। मोमो उसे रोकने की कोशिश करती है लेकिन वो उसे नीचे गिरा देता है। तो मोमो चिल्लाकर कहती है कि क्या तुम्हें सच में लगता है कि अगर तुम वो एविडेंस पुलिस ऑफिसर को दे दोगे तो उन गुंडों को अरेस्ट करवा लोगे तो दोबारा तुम्हारी लाइफ में किंग आ जाएगी, वो अब कभी भी तुम्हारी लाइफ और तुम्हारी फैमिली में नहीं आने वाली। वो कहता है कि फिलहाल तो मैं तुम्हें अपनी लाइफ और अपनी फैमिली से निकालना चाहता हूँ। ये बोलकर वो बिना मेडिसिन पिए वहाँ से चला जाता है। इधर लिनजिंग लिन के साथ उन गुंडों से भाग रहा था, लेकिन अचानक लिन के पैर में चोट लग जाती है। इससे पहले कि लिनजिंग उसे कैरी करके ले जाता, वो गुंडे आकर उन्हें घेर लेते हैं। लिनजिंग पूछता है कि तुम्हें किसने भेजा है, लेकिन वो नहीं बताते और कहते हैं कि इस लड़की को हमारे हवाले कर दो, हम तुम्हें छोड़ देंगे। लेकिन लिनजिंग ये करने से मना कर देता है और उनके साथ फाइट करने लगता है और लिन को बचाने में उसे काफ़ी ज़्यादा चोट भी आ जाती है। तो फिर लिन लिनजिंग को बचाने के लिए उन गुंडों के साथ चली जाती है। इधर मोयू को उसके डैड कॉल करते हैं, लिन हमारे कब्जे में है। ये सुनकर वो काफ़ी परेशान हो जाता है और उनसे पूछता है कि आपको क्या चाहिए। वो कहते हैं कि मैंने सुना है कि मोमो के खिलाफ तुम्हारे पास एविडेंस है। मोमो मेरी सिलेक्ट की हुई डॉटर इन लॉ है, अगर उसे और उसकी फैमिली को कुछ भी हुआ तो लिन के साथ मैं क्या करूँगा ये तुम अच्छी तरह जानते हो। कॉल कट होने के बाद डैड उसे लिन की फ़ोटो भेजते हैं, जिसको देखकर वो अपने डैड से मिलने के लिए निकल जाता है। नेक्स्ट सीन में वो अपने डैड के पास आकर लिन के बारे में पूछता है। उस, उसके डैड कहते हैं कि उस लड़की में ऐसा क्या है जिसके लिए तुम मोमो को रिजेक्ट कर रहे हो। वो क्या वो कहता है कि आप लिन का कंपैरिजन उस हार्टलेस पॉइजनस लड़की से मत करिए, मैं उस जैसी लड़की से कभी शादी नहीं करूँगा। डैड कहते हैं कि मोमो जैसी भी है, लिन से तो बहुत ज़्यादा वैल्यूबल है और मेरा बेटा एक वैल्यूबल लड़की से ही शादी करेगा। वो कहता है कि आपका बेटा होने की किसको परवाह है, अगर नेक्स्ट लाइफ में मुझसे पूछा जाए तो मैं कभी भी आपका बेटा बनना पसंद नहीं करूंगा। जो सुनकर डैड कहते हैं कि तुम आखिर खुद को क्या समझते हो और उस पर काफ़ी गुस्सा करने लगते हैं और कहते हैं कि इसकी सज़ा तो उस लड़की को मिलकर रहेगी। और हाउसकीपर को कहते हैं कि जाओ जाकर उस लड़की की जीभ काट कर लेकर आओ। जो सुनकर मोयू उनके सामने नील डाउन होकर कहता है कि मेरे पास मोमो और उसकी फैमिली के खिलाफ जितने भी एविडेंस है मैं उन सभी को डिस्ट्रॉय कर दूंगा, लेकिन आप प्लीज़ लिन को कुछ मत करिए। जो सुनकर उसके डैड कहते हैं कि तुम मुझे जानते हो, अगर कोई गलती करता है तो उसे उसकी सज़ा मैं ज़रूर देता हूँ। तुमने मोमो को रिजेक्ट किया और यहाँ आकर मेरे से जबान लड़ा रहे हो, अब इसकी सज़ा तो तुम्हें मिलेगी ही, अगर तुम चाहो तो अपनी सज़ा अपनी जगह उस लड़की को भी दिलवा सकते हो। जिस पर मोयू अपना जैकेट उतार लेता है, जिसके बाद हाउस कीपर उसकी पीठ पर उसे मारने लगता है। थोड़ी देर बाद मोयू का बड़ा भाई आकर डैड को कहता है कि डैड रुक जाइए, नहीं तो ये भी मेरी तरह डिसेबल हो जाएगा। तो डैड हाउस कीपर को रुकने के लिए कहते हैं और मोयू को ये कहकर वहाँ से चले जाते हैं कि तुम उस लड़की को अपना बेड पार्टनर बना सकते हो लेकिन लाइफ पार्टनर नहीं। डैड के जाने के बाद उसका भाई उससे कहता है कि देखा तुमने, मैं भी उस दिन इसी तरह मजबूर था, इसीलिए तुम्हारी आंटी को प्रोटेक्ट नहीं कर पाया। वो कहता है कि तुम मजबूर नहीं कमज़ोर थे, इसीलिए मेरी आंटी को प्रोटेक्ट नहीं कर पाए, लेकिन मैं तुम्हारी तरह नहीं हूँ। ये बोलकर वो लिन से मिलने के लिए चला जाता है। इधर लिन जहाँ पर बंद थी वहाँ पर हाउस कीपर आकर उससे कहता है कि तुम्हें लेने मोयू आ रहा है, लेकिन मुझे ये ऑर्डर मिला है कि तुम्हें यहाँ से जिंदा न जाने दिया जाए। ये बोलकर चाकू से उसकी रिस्क काट कर वहाँ से चला जाता है। लिन किसी भी तरह उस चाकू को पकड़कर अपने हाथ और पैरों की रस्सियों को खोलकर मोयू से मिलने जाने लगती है।
जाते वक्त वो अपने मन में यही कह रही थी कि मोयू अब मैं तुमसे गुस्सा नहीं हूँ, ये बात मैं तुम्हें बताना चाहती हूँ। तभी वो सामने से मोयू को आते हुए देखती है और उसके पास जाकर उसकी बाहों में गिर जाती है। वो कहता है कि लगता है मैं लेट हो गया, ये बोलकर वो भी बेहोश हो जाता है। नेक्स्ट सीन में लिन को होश आता है तो वो सबसे पहले मोई के बारे में पूछती है। लिनजिंग कहता है कि अभी उन्हें होश नहीं आया है, वो उसके पास जाती है। लिनजिंग कहता है कि आपको पनिशमेंट से बचाने के लिए अपने डैड से सभी टॉर्चर मास्टर ने खुद से है। लिन उसे पूछती है कि इसके डैड हमारे साथ इतना क्रूल बिहेव क्यों कर रहे थे। वो कहता है कि वो तो मास्टर होश में आने के बाद ही बता सकते हैं। तभी मोयू का हाथ हिलने लगता है तो लिनजिंग डॉक्टर को बुलाने चला जाता है। इधर मोयू को पूरी तरीके से होश आ जाता है। उसके होश में आने के बाद लिन उससे पूछती है कि तुम्हारे डैड तुम्हारे साथ इतना क्रूल क्यों हो रहे थे। वो उसे कुछ भी बताने से मना कर देता है। तो लिन कहती है कि इस तरह का स्ट्रेस मैं बचपन से सहती आई हूँ, तो तुम मुझे बता सकते हो क्योंकि मैं कमज़ोर नहीं हूँ। तो मोयू उसे बताता है कि मुझे कंट्रोल करने के लिए मेरे डैड मेरी और मोमो की शादी करवाना चाहते हैं। वो बहुत ही ज़्यादा क्रूल हैं। आज तक जिन भी लोगों ने उनकी मर्जी के खिलाफ जाकर कुछ काम करने की कोशिश की है, उन्होंने उसके साथ बहुत बुरा किया है। मेरी आंटी और मेरे बड़े भाई का अफेयर था। जब ये बात उन्हें पता चली तो उन्होंने मेरी आंटी का एक्सीडेंट करवा दिया और मेरे बड़े भाई को इतना पिटवाया कि वो डिसेबल हो गया। और बताता है कि मोमो ने किंग को मुझसे अलग करने के लिए उसके साथ वो सब किया। मेरे डैड उससे भी कई गुना ज़्यादा बुरा हमारे साथ कर सकते हैं। लिन कहती है कि अच्छा तो किंग के साथ वो सब तुमने नहीं बल्कि मोमो ने किया था और तुम मुझे बचाने के लिए हमेशा किंग को मेरी सिल्क की तरह यूज़ करते रहे। वो कहता है कि हाँ, लेकिन इतना हंगामा होने के बाद मोमो को पता चल गया होगा कि तुम ही वो लड़की हो जिसे मैं पसंद करता हूँ और अब वो तुम्हें नुकसान पहुँचाने की कोशिश करेगी, लेकिन मैं तुम्हें कुछ नहीं होने दे सकता। वो कहती है कि क्या तुम अब मुझे डिवोर्स दे दोगे? तो वो उसे किस करके कहता है कि मैं तुमसे कभी डिवोर्स नहीं लूँगा, बल्कि उन लोगों से तुम्हें प्रोटेक्ट करूँगा। नेक्स्ट दिन में लिन से मिलने उसके डैड हॉस्पिटल रूम में आए होते हैं और उसकी हेल्थ के बारे में पूछने लगते हैं, लेकिन लिन समझ जाती कि ज़रूर यहाँ पर कुछ मांगने आए हैं, तो उनसे साफ साफ कहती है कि कहिए आपको क्या चाहिए। वो कहते हैं कि पिछली बार जो तुमने सिक्सटी परसेंट शेयर लेकर टेन मिलियन देने की बात कही थी, वो टेन मिलियन हमें दे दो, हम तुम्हें अपने शेयर दे देंगे। तुम कहो तो मैं तुम्हारे सामने नील डाउन भी हो जाऊंगा। लिन कहती कि आपको मेरे सामने नहीं बल्कि मेरी मॉम के सामने नील डाउन होना चाहिए। वो कहते हैं कि ठीक है, लेकिन लिन उन्हें ये बोलकर भेज देती है कि मैं सोचूंगी। जब डैड किंग के पास आते हैं तो स्टेप मॉम उनसे पूछती है कि क्या वो मानी। डैड मना कर देते हैं तो स्टेप मॉम उन पर चिल्लाकर कहने लगती है कि तुम इतना छोटा सा भी काम नहीं कर पाए। तो डैड मॉम पर ही गुस्सा करने लगते हैं और वो दोनों ही आपस में लड़ने लगते हैं। तो किंग उन पर चिल्लाती है, उन दोनों को चुप होने के लिए कहती है। नेक्स्ट सीन में जब हॉस्पिटल रूम में किंग सो रही होती है तो वहाँ पर उसके पास मोमो आती है। उसे देखकर किंग उसे भला बुरा कहने लगती है। मोमो कहती है कि तुम्हारे साथ जो भी हुआ उसके लिए मैं बस तुम्हारे लक को ब्लेम कर सकती हूँ। किंग कहती कि तुम्हारे कहने का क्या मतलब है? तो वो बताती है कि वो लड़की जिसे मोई प्यार करता है वो तुम नहीं बल्कि लिन है। लिन मेरे साथ बस अच्छी थी इसलिए मैं उसे पहचान नहीं पाई। किंग को तो भरोसा नहीं होता। वो कहती कि तुम मेरे से जेलस हो रही हो ना, इसीलिए ऐसा बोल रही हो। मोयू मुझसे ही प्यार करता है। जो सुनकर मोमो हंसने लगती है और उसे एक वीडियो दिखाती है जिसमें मोयू और लिन बहुत करीब थे।
उसे देखकर वो कहती है कि अब तुम मुझसे क्या चाहती हो। वो कहती है कि तुम्हारी हेल्प मैं उसे मारना चाहती हूँ क्योंकि मैंने सुना है कि दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है, तो तुम मेरी हेल्प करो उसकी जान लेने में। नेक्स्ट सीन में यू चेन किंग से मिलने आया होता है। वो उसको दो मिलियन देता है उसकी कंपनी बचाने के लिए और उसे कहता है कि अभी जो भी तुम्हारे साथ हो रहा है वो मेरे डेड कर रहे हैं क्योंकि तुमने मुझे चीट किया था, ये बात उन्हें पता चल गई है। किंग उसके पैसे लेने से मना कर देती है और कहती है कि अगर तुम उस लिन से शादी कर लेते तो आज मेरे मोई को मुझसे नहीं छीनती। जो सुनकर चैन कहता है कि तुम्हें कैसे पता कि वो दोनों एक साथ हैं। जो सुनकर किंग तो उस पर भड़क जाती है और पूछती है कि मतलब कि तुम्हें इस बारे में पहले से ही पता था और ये बात तुमने मुझे नहीं बताई, और कहती कि मैं लिन को नहीं छोड़ूंगी। चैन कहता है कि तुम अब उसका मुकाबला नहीं कर सकती क्योंकि उसके पास मोयू का सपोर्ट है। जिस पर किंग हंसने लगती है और कहती है कि तुम देखते जाओ कि मैं उसके साथ क्या करती हूँ। नेक्स्ट सीन में हॉस्पिटल में रिसेप्शनिस्ट के पास लिन खड़ी हुई थी, तभी वहाँ पर किंग आकर उस पर एसिड फेंक देती है, लेकिन चैन पीछे से आकर लिन को कवर कर लेता है जिसके कारण सारा एसिड उसके ऊपर गिर जाता है और वो दर्द से चीखने लगता है। लिन डॉक्टर को बुलाती है और किंग चैन को देखकर कहने लगती है कि तुमने भी इसे ही चुना, हर मैंने इसे ही क्यों चुनता है। हमें ऑपरेशन थिएटर का सीन दिखाया जाता है जहां पर चैन का ऑपरेशन हो रहा था। मोयू लिंजिन से कहता है कि इतना कुछ किंग अकेले नहीं कर सकती, पता लगाओ कि इस प्लान में उसके साथ और कौन कौन शामिल था। तो लिंजिंग उसे ओके कहता है और किंग को भी वहां से ले जाता है। थोड़ी देर बाद डॉक्टर आकर बताता है कि हमें माफ़ कर दीजिए, हम उन्हें नहीं बचा पाए क्योंकि इंजर्ड एरिया बहुत ज़्यादा बड़ा था। जो जानकर चैन के डैड का तो दिल ही टूट जाता है और वो लिन को मारने लगते हैं। मोयू उन्हें रोककर कहता है कि आपके बेटे को लिन ने नहीं बल्कि किंग ने मारा है। वो कहता है कि किंग तो इसकी कीमत चुकाएगी ही, लेकिन लिन को ही बचाने के चक्कर में मेरा बेटा इंजर्ड हुआ था। तो वो दोनों ही डैड से माफ़ी मांगने लगते हैं और मोयू उन्हें बताता है कि ये मेरी वाइफ है, जो जानकर वो तो हैरान हो जाते हैं और कहते कि मैं तुम दोनों को माफ़ कर दूंगा लेकिन उस लड़की को तुम्हें मेरे हवाले करना पड़ेगा, मैं उसे छोड़ूंगा नहीं। तो मोयू ओके कहता है। नेक्स्ट सीन में मोयू ने किंग को बंदी बनाकर रखा हुआ था। वो उसे कहता है कि मैंने तुम्हारे बैंक अकाउंट चेक करवाए थे, उसमें रिसेंटली बहुत सारे पैसे ट्रांसफर हुए हैं, तो चलो जल्दी जल्दी बता दो कि इस प्लान में तुम्हारे साथ और कौन कौन शामिल है। वो कहने लगती है कि मैंने सब कुछ अकेले किया है और तुमने मुझे ये करने पर मजबूर किया, पहले तुम मेरी फीलिंग्स के साथ खेले और फिर लिंग के प्रोटेक्शन के लिए मुझे यूज़ किया। मोयू उससे कहता है कि तुम्हें पता है कि चैन की डेथ हो गई है, उसे तो भरोसा नहीं हो रहा होता। वो कहता है कि वो एसिड तुम्हें उसी पर्सन ने दिया था ना जिसका तुम नाम नहीं बता रही हो। वो एसिड काफ़ी ज़्यादा खतरनाक था, किसी की बॉडी पर एक बार चला जाए तो वह इंसान जिंदा नहीं बच सकता। और कहता है कि कल चैन का फ्यूनरल है, कल मैं तुम्हें उसके डैड के हवाले कर दूंगा। डैड का नाम सुनकर तो वो डर जाती है क्योंकि डैड काफ़ी खतरनाक होते हैं और वो पैनिक होकर बता देती कि मुझे ये सब कुछ करने के लिए मोमो ने कहा था और उसे छोड़ने के लिए कहती है, लेकिन मोई उसे इग्नोर करके वहाँ से चला जाता है। नेक्स्ट सीन में हमें यूचेन का फ्यूनरल दिखाया जाता है जहाँ पर किंग चैन की ग्रेव को देखकर कहने लगती है कि इसे मैंने नहीं मारा है, ये सब मैंने नहीं किया। तभी चैन के डैड उसे अपने पैरों से किक करके चैन की ग्रेव पर गिरा देते हैं जिससे वो बहुत डर जाती है और फिर सभी चीज़ों के लिए लिन को दोषी बताने लगती है। वो लिन से कहती है कि ये सब सिर्फ तुम्हारे कारण हुआ है, बचपन से ही तुम लोगों को अट्रैक्ट करती आई हो और मुझे लोगों ने हमेशा नाजायज़ बच्चे की तरह ट्रीट किया है। चैन और मोई को भी तुमने ही अट्रैक्ट कर लिया। वो लिन से पूछती है कि आखिर तुममें ऐसा क्या है कि हर कोई तुमसे ही अट्रैक्ट होता है। ये बोलकर वो साइको की तरह हंसने लगती है। नेक्स्ट सीन मोई के घर का दिखाया जाता है, जहाँ पर मोमो गुस्से में आकर उससे कहती है कि तुम लिन के लिए मेरी फैमिली से पंगा ले रहे हो। वो कहता है कि चैन का मर्डर तुमने करवाया है तो तुम्हें इन चीज़ों के लिए पहले ही प्रिपेयर होकर रहना चाहिए था। तभी वहाँ पर लिन आकर मोमो से कहती है कि अच्छा तो ये सब तुम्हारा प्लान था, तुम्हें पता है तुम्हारे पागलपन के कारण किसी की जान चली गई। वो हंसकर कहती है कि मेरी वजह से चैन की जान नहीं गई है, तुम्हारी वजह से उसकी जान गई है। किंग तो तुम्हें मारना चाहती थी, लेकिन उस लड़के ने तुम्हें बचाने के लिए अपनी जान दे दी, उसकी मौत की जिम्मेदार तुम हो। जो सुनकर लिन उसे मारने लगती है तो मोयो उसे रोककर कहता है कि इसे मारकर अपने हाथ गंदे मत करो। लिन कहती है कि इसने यूचेन को मरवा दिया, मुझे इससे रिवेंज चाहिए। तो मोमो हंसने लगती है और कहती है कि अगर तुम मेरे फियांसे के साथ इन्वॉल्व नहीं होती तो आज वो जिंदा होता। तुम्हारी बहन ने तुमसे तुम्हारे फियांसे को छीना और तुमने मुझसे मेरे फियांसे को, तुम दोनों बहनें एक जैसी हो। मोमो की बातें सुनकर लिन को तो पैनिक अटैक आने लगता है, जो देखकर मोई तो मोमो का गला ही पकड़ लेता है। तभी वहाँ पर मोई के डैड आ जाते हैं और उसे मोमो से अलग करने की कोशिश करते हैं। लिन उसे छोड़ने के लिए कहती है तो वो छोड़ देता है। मोमो डैड से कहने लगती है कि अंकल प्लीज़ मुझे बचा लीजिए, ये मुझे जान से मारना चाहता है। डैड उससे पूछते हैं कि यहाँ पर क्या हो रहा है। मोई कहता है कि कुछ नहीं, बस इसके कंपनी के शेयर जो हमारे पास थे उसे मैंने यूचेन की कंपनी में ट्रांसफ़र कर दिया है और इसके खिलाफ जो मेरे पास एविडेंस थे मैंने वो सारे के सारे पुलिस को दे दिए हैं। डैड कहते हैं कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई ऐसा करने की। वो कहता है कि ये और इसकी फैमिली यही डिजर्व करती है और आप चिंता मत करिए, आपको भी मैं बहुत जल्द सेंसी ग्रुप से बाहर निकलवा दूंगा। डैड कहते हैं कि तुम मेरे बेटे हो, मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकते हो। वो कहता है कि आपने कभी मुझे अपना बेटा नहीं माना, आप तो हमेशा मुझे अपने ओबीडिएंट कुत्ते की तरह बनाने की कोशिश करते रहते थे। डैड कहते हैं कि ठीक है, मैं अब तुम्हें कभी कंट्रोल करने की कोशिश नहीं करूंगा, बल्कि जो तुम कहोगे मैं वही करूंगा, बताओ तुम्हें क्या चाहिए। वो कहता है कि आप बूढ़े हो गए हैं, आपको अब आराम की ज़रूरत है। उसके डैड समझ जाते हैं और उससे पूछते हैं कि क्या तुम मुझे प्रिजन में डालने का प्लान बना रहे हो। वो कहता है कि आपने भी तो मेरी माँ की डिलीवरी के टाइम पर उन्हें प्रिजन में डाल दिया था क्योंकि उन्होंने आपके डिसीजन को नहीं माना। लेबर पेन के समय उनके पास कोई नहीं था, इसलिए उनकी मौत हो गई। मैं आपको इसकी सज़ा देकर रहूँगा। इसके बाद वो अपने डैड को प्रिजन में और मोमो को जेल में डालने का ऑर्डर देकर वहाँ से चला जाता है। नेक्स्ट सीन में मोई और लिन साथ टाइम स्पेंड कर रहे होते हैं। तभी वहाँ पर लिंजिंग आकर लिन को बताता है कि आपकी स्टेप मॉम ने आपके घर को बेचने की कोशिश की है, जो जानकर वो जल्दी से मोई के साथ अपने घर जाती है। वहाँ पर स्टेप मॉम उसके डैड से लड़ रही थी क्योंकि डैड किंग को वापस नहीं ला रहे थे। डैड कहते हैं कि उसने किसी की जान ली है, मैं उसे कैसे वापस लाऊं। तो मॉम कहती कि अगर तुम मेरी बेटी को वापस नहीं ला सकते तो मुझे डिवोर्स दे दो। डिवोर्स की बात सुनकर लिन कहती है कि आप इस घर को बेचकर यहाँ से भागना चाहती हैं। डैड कहते हैं कि घर को बेचकर क्या मतलब है तुम्हारा। लिन कहती है कि लगता है आपको पता नहीं है कि डियर मिस्ट्रेस ने इस घर को बेच दिया है। जो सुनकर डैड स्टेप मॉम को जोर से थप्पड़ लगाते हैं। तो मॉम चिल्लाकर कहती कि हाँ मैंने घर बेच दिया है तो क्या, इस घर में मेरे भी शेयर्स है, अगर तुम मेरी बेटी को वापस नहीं ला सकते तो मुझे तुमसे और इस घर से कोई मतलब नहीं है। तो डैड मॉम पर गुस्सा करने लगते हैं कि तुम हमेशा मेरे पैसों पर रेस करती आई हो और जब कंपनी घाटे में चली गई है और पैसे ख़त्म हो गए हैं तो तुम अपनी विशेष पूरी करने के लिए घर बेच रही हो।
अगर तुमने मुझे मेरा घर नहीं लौटाया तो मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। मोई कहता है कि फादर इन लॉ आपका घर सुरक्षित है, हमने कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट कर दिया है। फादर इन लॉ सुनकर उसके डैड तो हैरान हो जाते हैं। मोई उन्हें बताता है कि आपकी बेटी मेरी लीगल वाइफ है। तो डैड कहने लगते हैं कि अब तो आप हमारी फैमिली का हिस्सा है, मेरी कंपनी लॉस में जा रही है, टेन मिलियन देकर आप मेरी कंपनी को प्लीज़ बचा लीजिए। वो कहता है कि हाँ लिन ने मुझे इसके बारे में बताया, मैं आपको फाइव मिलियन दूंगा और बदले में मुझे कंपनी के सारे शेयर्स चाहिए। फाइव मिलियन सुनकर डैड कहते हैं कि लेकिन मेरी और लिन की बात तो टेन मिलियन की हुई थी। वो कहता है कि अब कंपनी की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई है, उस कंपनी के लिए तो फाइव मिलियन भी बहुत ज़्यादा पैसे हैं और डैड को फाइव मिलियन में ही मानना पड़ता है। जब वो दोनों वहाँ से जाने लगते हैं तो स्टेप मॉम उन्हें रोक कर कहती है कि मुझे मेरी बेटी वापस कर दो। मोई कहता है कि आपकी बेटी चेन के डैड के पास है। स्टेप मॉम कहती है कि यूजेंग वो तो इतना खतरनाक आदमी है, वो मेरी बेटी को नहीं छोड़ेगा, तुमने उसे उसके पास क्यों भेज दिया? लिन कहती है क्योंकि आपकी बेटी ने उनके बेटे का मर्डर किया है और आपने बिल्कुल सही कहा कि वो बहुत खतरनाक आदमी है, मुझे तो डाउट है कि आपकी बेटी अभी तक ज़िंदा भी होगी या नहीं। आप एक काम करिए, यूचेन की ग्रेव पर जाकर देखिए, शायद वहाँ पर आपकी बेटी की बॉडी भी मिल जाए। नेक्स्ट सीन हमें उसी बार का दिखाया जाता है जो ड्रामा के स्टार्ट में दिखाया गया था। पहले की तरह ही लिन बैठकर ड्रिंक कर रही थी, तभी वहाँ पर मोयू आता है। वो उसे हैंडसम कहकर वैसे ही सिड्यूस करने लगती है। तो वो कहता है कि अगर तुम चाहती हो तो मैं तुम्हारे साथ सो सकता हूँ, लेकिन इस बार वो उसे होटल रूम में नहीं लेकर जाता, उसके हाथों में रिंग पहनाकर फिर से शादी के लिए प्रपोज करता है। लिन भी उसके प्रपोजल को एक्सेप्ट कर लेती है और उसे किस करती है और यहीं पर इस ड्रामा की एंडिंग होती है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.